हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, very very good morning. I hope आप सभी अच्छे होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और मन लगाकर पढ़ाई भी कर रहे होंगे। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग दोस्तों, good morning, good morning, very very good morning. एक बार स्ट्रीमिंग चेक कर लेते हैं, हमारी स्ट्रीमिंग शुरू हो गई है या नहीं हुई है, तो फटाफट से इस सेशन को फिर शुरू किया जाए। तो आज दोस्तों 16 नवंबर है। 16 नवंबर में जो भी इम्पॉर्टेंट हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर में Current Affairs हैं उन सभी को हम क्या करेंगे, यहाँ पर डिस्कस करेंगे, एनालाइज करेंगे। ठीक है, जल्दी से फटाफट से शुरू करते हैं। गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हो सभी? कल कितने घंटे पढ़े हो सभी? आज का टारगेट क्या है, कमेंट करिए। कल कितने घंटे पढ़े हो और आज का टारगेट क्या है, कितने घंटे का, ये दोनों चीज़ें आपको कमेंट करनी है। फिर उसके बाद में हम क्या करेंगे, उसके बाद में दोबारा से हम बात करेंगे। ठीक है, good morning, good morning, good morning, good morning. ठीक है पवन जी, इसके बारे में हम बहुत ही बार बात कर चुके हैं। ठीक है, कि नोट्स बनाने की टेंशन आपको नहीं लेनी है। आपको न्यूज़पेपर की भी अभी पढ़ने की, अगर आप मतलब अगर आप बिल्कुल शुरू के दौर में हैं तो जब एनालिसिस आप देख रहे हैं तो न्यूज़पेपर पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप मंथली मैगजीन के थ्रू उसको कवर कर सकते हैं। वॉइस क्लियर नहीं है वैभव जी, मेरे ख्याल में वॉइस तो क्लियर है दोस्त, आप एक बार वहाँ से करिएगा। ठीक है, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। जल्दी से आज का टारगेट भी लिखना है सभी को साथ में, सभी को आज का टारगेट भी लिखना है कि आज क्या टारगेट है। Your future is created by what you do today, not tomorrow. यानी कि आप कल क्या करोगे ये आपका फ्यूचर डिसाइड नहीं करेगा, बल्कि आज आप क्या करोगे ये आपका फ्यूचर डिसाइड करेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आज आप टारगेट लेते हो सिक्स आवर्स का, तो उसको आपको अचीव करना है, आपको सिक्स आवर्स अचीव करने हैं। तो प्लीज़ ये चीज़ याद रखिएगा, मैं आपको बार-बार ये कह रहा हूं कि आपको ये चीज़ इंश्योर करना है कि रेगुलर कंसिस्टेंसी के साथ में जितना भी आप टारगेट ले रहे हो उसको आपको अचीव करना है। हाँ ठीक है, आज के इंपॉर्टेंट हेडलाइंस हैं। सबसे पहली बात तो प्रधानमंत्री मोदी जी जी ट्वेंटी में, अब देखिए कुछ चीज़ें यार समझिए। अब जैसे जी ट्वेंटी है, ये पिछले एक हफ्ते से बना हुआ है न्यूज़ के अंदर में, और आने वाले एक हफ्ते तक ये लगातार न्यूज़ में बना रहेगा। ठीक है, तो कुछ लिमिटेड चीज़ें हमें पढ़नी है। हर समय पर हमें ये नहीं करना है कि मतलब क्या नाम है G twenty, G twenty, G twenty पढ़ते रहना है। ठीक है, कुछ चीज़ें, पहली बात तो जी ट्वेंटी से रिलेटेड है। दूसरा, हमारा जो एक्सपोर्ट है वो क्या हुआ है, श्रिंक हुआ है। तो ऑलरेडी परसों जो मैंने आपको ट्रेड के बारे में बताया था, ट्रेड बैलेंस के बारे में, बैलेंस ऑफ पेमेंट के बारे में, उससे रिलेटेड है। तीसरी चीज़ दोस्तों, हमारा ये यूएन की एक रिपोर्ट आई है, वो कह रहा है कि भारत की जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो स्टेबलाइज हुई है।
तो यहाँ पर फर्टिलिटी रेट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है। और क्योंकि अभी रिसेंट टाइम के अंदर में हमारे यहाँ पर पॉलिटिकल जो स्फीयर बन रहा है, जहाँ पर बार बार बात की जा रही है किसकी, पॉपुलेशन कंट्रोल बिल की, उस स्फीयर के अंदर में ये क्या है, इंपॉर्टेंट हो जाता है आर्टिकल। ये कुछ एडिटोरियल है, जैसे ये आपका क्लाइमेट से रिलेटेड है, कॉप ट्वेंटी सेवन क्योंकि न्यूज़ में है तो वहाँ से रिलेटेड होगा। दूसरा क्या है आपका, फेडरलिज्म से रिलेटेड है, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, और कहाँ पर फाइनेंशियल फेडरलिज्म, जिसके बारे में ऑलरेडी हम पढ़ाई कर चुके हैं कि सेंट्रल स्टेट का फाइनेंस के लेवल पर क्या रिलेशन होना चाहिए, ठीक है। स्टे वॉचफुल, ये भी जीएस पेपर थ्री, इन्फ्लेशन रेट फिर भी कम हो रहा है, फिर भी आपको वॉचफुल रहना चाहिए, हेल्थ पर फोकस देना चाहिए, आपकी जो भी पॉल्यूशन पॉलिसी आप बनाए उसके अंदर में, ठीक है। टेक्स्ट एंड कंटेक्स्ट के अंदर में ये कुछ चीज़ें क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीज़ें आपके साथ मैं डिस्कस करूँगा। और लास्ट में हम क्या करेंगे, मैप बेस्ड क्वेश्चन करेंगे, Prelims बेस्ड क्वेश्चन करेंगे और मेंस बेस्ड क्वेश्चन, हम तीनों चीज़ें करते हैं। इसकी पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, Prashant Tiwari पीडीएफ नाम के टेलीग्राम चैनल पर आपको पीडीएफ इसकी मिल जाएगी। हाँ होगा, आप सभी के सभी जाकर प्लेलिस्ट चेक कर लिया करिए, शेड्यूल्ड सेशन चेक कर लिया करिए दोस्तों, ठीक। चलिए, और दोस्तों ये बहुत ही खास एक आपके लिए चीज़ अवेलेबल है कि Batch 9 वो आपका तीस नवंबर से शुरू हो जाएगा। मॉर्निंग में एट ए एम इसकी क्लासेस हुआ करेंगी। Prelims प्लस मेंस के लिए जीएस होगा। अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको मिल जाएगा P R T live code use करके, ठीक, P R T live code use करके। चलिए सबसे पहला आर्टिकल देखते हैं <clears throat> जी ट्वेंटी में मोदी जी गए हैं। तो पहली बात तो लोकेशन आपको पता होनी चाहिए कि कौन सी जगह गए हैं, कहाँ गए हैं, लोकेशन कौन सी है, बाली। यानी कि दोस्तों इस समय पर कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है, इंडोनेशिया। नेक्स्ट ईयर का किसके पास में है, इंडिया के पास में है ना, ये चीज आप सभी के सभी जानते हैं। अब प्रधानमंत्री मोदी जी यहां पर गए हैं तो ये आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट क्यों है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। एससीओ में गए थे प्रधानमंत्री मोदी जी, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर में। कॉप ट्वेंटी सेवन की बात नहीं हो रही है, जी ट्वेंटी की बात हो रही है, ये बाली में हो रहा है, इजिप्ट में कॉप ट्वेंटी सेवन। लेकिन वहां पर हमने आपके किसके साथ में, शी जिनपिंग साहब के साथ में बातचीत नहीं करी थी, बल्कि साथ में ही खड़े थे। क्या थे, बगल में खड़े थे फोटो खिंचवाते समय, वहां पर भी बातचीत नहीं हुई थी। लेकिन कल हमने देखा कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने क्या करी है, बात करी है। क्या करी है, बात करी है किससे, शी जिनपिंग साहब से। उधर बाइडन साहब से भी बात करी है। तो दोस्तों ये चीज समझिए कि फॉरेन पॉलिसी के अंदर में अगर आप किसी से हाथ मिलाते हैं और किसी की तरफ से हाथ फेर लेते हैं तो दोनों के बहुत इंपॉर्टेंट मतलब होते हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट मतलब होते हैं। और फॉरेन पॉलिसी इन्हीं सब चीजों से क्या करती है, आगे की तरफ बढ़ती है। तो प्लीज इन सब चीजों को क्या करिएगा, तो जी ट्वेंटी जी ट्वेंटी आपको ऑलरेडी मैंने बताया कि 75 परसेंट पॉपुलेशन यहाँ से बिलोंग करती है 85 परसेंट वर्ल्ड की जीडीपी यहाँ से बिलोंग करती है, यानी कि जी ट्वेंटी अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब जी ट्वेंटी के अंदर में जो सबसे बड़ी अगुवाई कर रहा है वो कौन कर रहा है? यूएस कर रहा होता है और यूएस के लेड जो उसके अलायंसेज हैं, जो उसके आ, सारे के सारे कंट्रीज़ हैं वो कर रहे होते हैं। और दूसरी तरफ आपको पता है रशिया भी उसके अंदर में है जी ट्वेंटी के अंदर। अब जी ट्वेंटी क्यों इंपॉर्टेंट है और भारत के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। फैक्ट्स ऑलरेडी आपको पता है, अगर पढ़ना है दोबारा तो जाइए कल जाके पढ़ लीजिए। जी ट्वेंटी इसलिए इंपॉर्टेंट है कि जी ट्वेंटी का रोड मैप क्या होगा, इस जी ट्वेंटी के अंदर में आउटकम क्या आएगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। यहां पर देखिए दोस्तों, ज्यादातर फोकस जैसे जी सेवन की मीटिंग हुई थी तो रशिया एंड यूक्रेन के ऊपर में था ज्यादातर फोकस, कि रशिया ने क्या किया है, यूक्रेन के ऊपर में अटैक किया है और यूक्रेन को ह्यूमैनिटेरियन हेल्प की जरूरत है, और प्लस में वर्ल्ड के अंदर में मैक्सिमम कंट्रीज को क्या करना चाहिए, रशिया को क्रिटिसाइज करना चाहिए उसके इस एक्शन के लिए, है ना, बार बार ये कहा जाता है। इवन इंडिया से भी कहा गया कि आप भी क्या करिए, आप भी हमारे साथ आइए, क्योंकि ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट में ये क्या है, एक्शन लिया गया है। लेकिन भारत ने एक हद तक साथ नहीं दिया और उन्होंने कई जगह पे एब्सटेन भी किया, कई जगह पे हमने इग्नोर भी किया, ये सारी की सारी चीज़ें जानते हैं। तो ये टॉपिक सेंटर में बना रहेगा। अब इससे कुछ डिराइव टॉपिक हैं। सबसे पहला टॉपिक है एनर्जी। आप सभी जानते हैं दोस्तों कि रशिया और यूक्रेन क्राइसिस के बाद में इस समय पर वर्ल्ड के अंदर में एनर्जी का बहुत बड़ा क्या चल रहा है, क्राइसिस चल रहा है। और आप सभी जानते हैं कि यूरोप जो है उनकी ज़्यादातर जो एनर्जी की नीड है वो कहाँ से फुल होती थी, रशिया से होती थी, है ना। लेकिन अब जो गैसेस हैं वो रशिया से नहीं आ रही हैं, तो यूरोप भी अपनी एनर्जी सिक्योरिटी के लिए क्या कर रहा है, नए नए फील्ड्स को ओपन कर रहा है, नए नए प्रोजेक्ट्स को ओपन कर रहा है, फॉसिल फ्यूल की तरफ वो जा रहे हैं, है ना, ये भी चीज समझिएगा। तो एक तो एनर्जी सिक्योरिटी, दूसरा रशिया यूक्रेन से एक और टॉपिक निकल कर आता है फूड सिक्योरिटी। क्या? फूड सिक्योरिटी। आप सभी जानते हैं कि रशिया और यूक्रेन दोनों के दोनों देश में गेहूं बहुत ज्यादा होता है, व्हीट, और वो गेहूं ये जो इजिप्ट हो गया, ये जो आपके मेडिटेरेनियन सी के आसपास में कंट्रीज हैं, इवन यूरोपियन कंट्रीज, यहाँ पर वो सप्लाई किया जाता था। अब ये वॉर के कारण में वो गेहूं सप्लाई नहीं हो पा रहा, तो एक फूड का क्राइसिस, फूड सिक्योरिटी वाला भी इशू है। मैं आपको सारी की सारी चीजें बताता जा रहा हूं कि क्या-क्या इशू है। तो जी ट्वेंटी एक तो इस कारण से इंपॉर्टेंट है कि रशिया का, रशिया के अगेंस्ट में यहां पर क्या चीजें होंगी, सारी की सारी चीजें ये क्या है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरा चाइना।
आप सभी जानते हैं दोस्तों कि यूएसए के संबंध चाइना के साथ अच्छे नहीं हैं और इवन बहुत ही खराब दौर में दौर में चले गए थे जब अभी ये ताइवान वाला इंसिडेंस हुआ था। वहीं पर आप जानते हैं भारत इंडिया के साथ में भी चाइना के संबंध बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। इवन गलवान वैली वाला जो इंसिडेंस हुआ उसके बाद तो कभी हमारी दोबारा से क्या हुई, बात ही नहीं हुई। और तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम कई बार क्या करते हैं, मिस कर देते हैं, चाइना के अंदर में शी जिनपिंग साहब दोबारा से मतलब तिबारा थर्ड टाइम क्या बन गए, वहां के हेड बन गए, प्रेसिडेंट बन गए। तो इन सब कंटेक्स्ट के अंदर में ये जी ट्वेंटी की मीटिंग इंपॉर्टेंट हो जाती है। क्यों? क्योंकि शी जिनपिंग साहब के साथ में बाइडन साहब मीटिंग करते हैं और वो कहते हैं कि हमें कई स्फीयर में, कई एरिया में हमें क्या करना पड़ेगा, कोऑपरेट करना पड़ेगा। फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, सबको पता है कि दोनों के बीच में संबंध अच्छे नहीं हैं, पर यह बात होती है। दूसरी चीज, गलवान वैली इंसिडेंट्स के बाद में दोस्तों हमारी एक बार भी बातचीत नहीं होती है शी जिनपिंग साहब से। इवन आप सभी के सभी ये भी जानते हैं कि एससीओ की मीटिंग में, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग के अंदर में दोनों प्रधानमंत्री मोदी जी और शी जिनपिंग साहब साथ-साथ खड़े होते हैं, एक दूसरे की तरफ मुस्काते भी नहीं है। लेकिन अभी क्या होता है, जब डिनर के लिए आ रहे होते हैं तो मोदी जी उनको ग्रीट करते हैं, वेलकम करते हैं। तो इसके भी मतलब यह है कि चीजें धीरे-धीरे क्या हो रही हैं, चेंज हो रही हैं। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, शी जिनपिंग साहब का स्टेचर धीरे-धीरे क्या हो रहा है, ग्रो कर रहा है। और रशिया यूक्रेन का जो क्राइसिस है वहां पर दोस्तों क्या हो रहा है, रशिया वीक हो रहा है। अब रशिया जब वीक हो रहा है तो किसका सहारा ले रहा है, इनका सहारा ले रहा है। और ये भी क्या है, वर्ल्ड के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये सारी चीजें इन डेवलपमेंट के कारण में दोस्तों जी ट्वेंटी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और नेक्स्ट ईयर इंडिया के पास में इसकी क्या है, प्रेसिडेंसी है। तो इंडिया, एक और चीज, जी ट्वेंटी के अंदर में मोदी जी ने क्या कहा, मोदी जी ने कहा कि किसी भी तरीके से ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पर नेगोशिएट करके, बात करके हमें क्या करना पड़ेगा, जी ट्वेंटी के तहत में या फिर सारी की सारी कंट्रीज को आके रशिया यूक्रेन के क्राइसिस को हमें सुधारना पड़ेगा। जी ट्वेंटी क्या है दोस्तों, जी ट्वेंटी एक ग्रुप है उन्नीस कंट्री प्लस में यूरोपियन यूनियन का। इनका कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट नहीं है। ये ग्रुपिंग इसलिए बनी थी कि नाइनटीन नाइंटीज़ के अंदर में जब वहां पर आपका यूरोप के अंदर में इकोनॉमिक क्राइसिस हुआ था, तो ये कहा गया क्यों ना सारी कंट्रीज आपस में कोऑपरेट करें इस डेवलपमेंट फेज के अंदर में, तो इसलिए जी ट्वेंटी बना था। ऑलरेडी हम इसको डिस्कस कर चुके हैं, फैक्ट्स होंगे तो कल वाली पीडीएफ जाके ओपन कर लीजिएगा। मैं यहाँ से आपके लिए एनालिटिकल पर्सपेक्टिव को आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, ठीक है। तो यहां पर इंडिया के पास में इसकी क्या आ जाएगी, प्रेसिडेंटशिप आ जाएगी। अब इंडिया के लिए बहुत शानदार अपॉर्चुनिटी, पहली बात इंडिया की जो पॉलिसीज हैं उनको आगे रखने के लिए, यानी कि उनको शोकेज करने के लिए जी ट्वेंटी के तहत। दूसरी चीज दोस्तों, कई बार ये देखा गया जो मल्टीलैटरल इवेंट होते हैं वो हाईजैक हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल जी सेवन के अंदर में टॉपिक कुछ और भी हो सकता था, लेकिन वो क्या हुआ, एंटी रशिया टॉपिक रहा। इवन शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जिसके अंदर में रशिया भी इन्वॉल्व था, चाइना भी इन्वॉल्व था, वहाँ पर भी कोशिश की गई कि उसको एक तरीके से एंटी यूएसए मूवमेंट के तरीके से उसको खड़ा किया जाए। वहाँ पर भी भारत ने बहुत साइलेंटली और बहुत समझदारी से साइडलाइन हो गया, जॉइंट स्टेटमेंट को साइन नहीं किया। तो यहाँ पर इंडिया जो फ्यूचर है, क्या जी ट्वेंटी का फ्यूचर सिर्फ यहीं तक सीमित है कि रशिया के अगेंस्ट प्रो यूएसए यहीं तक सीमित है, या वर्ल्ड के लिए ब्राइटर प्रोस्पेक्टिव के लिए कुछ कर सकते हैं, वहाँ पर इंडिया के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्योंकि ऐसी कंट्री आप खुद सोचिए ट्वेंटी कंट्रीज यानी कि नाइनटीन कंट्रीज प्लस में यूरोपियन यूनियन, ये अगर आते हैं तो बहुत सारी इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज को भी लेकर आते हैं। तो ये प्लीज इसको मैंने होलिस्टिकली कंपेयर, अ, कवर किया है, तेरह चौदह मिनट पूरे डिटेल टॉपिक पे दिया। तो जी ट्वेंटी को प्लीज प्रिपेयर कर लीजिएगा। तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने क्या बोला, मैंने आपको बताया कि उन्होंने कहा कि ग्लोबल क्राइसिस चल रहा है। ग्लोबल क्राइसिस जैसे आपका, अ, मैं आपको बताता हूँ, जैसे कोविड हुआ तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा कि कोविड होने के बाद में हमें क्या समझ में आता है कि आने वाले समय के लिए, फ्यूचर के लिए हमें कोऑपरेशन की जरूरत है, वरना हमारे एक्शन अलग-अलग होते रहते हैं। इवन प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा कि यह समय एक दूसरे के ऊपर में आरोप प्रत्यारोप करने का नहीं है, यह समय नेगोशिएट करने का है, यह समय एक टेबल पर आने का है। ठीक है, तो प्लीज याद रखिएगा, ये मैंने होलिस्टिकली आपके साथ क्या किया है, ये क्या है, वॉर को खत्म करने की बात करी, यूएस के प्रेसिडेंट से बात करी, शी जिनपिंग साहब से बात करी, और दूसरी चीज आपको पता है उधर क्या है, पुतिन जी से मोदी जी की बातचीत होती रहती है। तो इस कारण से ये टॉपिक क्या हो जाता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, क्लियर, ठीक है, क्लियर। तो प्लीज याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आर्टिकल आपका, हमारा जो डेफिसिट है वो लगातार बढ़ रहा है। प्रेजेंट टाइम में, प्रेजेंट मंथ के अंदर में वो डेफिसिट और ज्यादा बढ़ रहा है। वैसे परसों मैंने बहुत डिटेल में आपको ये पढ़ाया है, लेकिन मैं एक बार दोबारा से रिवीजन आपको करा देता हूं। आप सभी मेरे प्यारे दोस्त ये जानते होंगे कि कल भी मैंने बताया था कि घर के अंदर में एक रजिस्टर है जिसके अंदर में एक लेखा जोखा रखा जाता है कि क्या इंपोर्ट हो रहा है और क्या एक्सपोर्ट हो रहा है, है ना, ठीक, क्या इंपोर्ट हो रहा है, क्या एक्सपोर्ट हो रहा है, उसका लेखा जोखा रखा जाता है। अब ये क्या है, एक बैलेंस ऑफ पेमेंट नाम की चीज होती है, ऑलरेडी मैंने आपको कहा है। उसके अंदर में दो अकाउंट है, एक होता है करंट अकाउंट और एक होता है कैपिटल अकाउंट। ठीक है, तो करंट अकाउंट को ऐसे समझ लीजिए, रोजमर्रा की जो चीजें हैं उनको हम क्या करते हैं, करंट अकाउंट में रखते हैं। कैपिटल के अंदर में पैसा, लोन आना और जाना, एफडीआई आना जाना, ये सारी की सारी चीजें इसके अंदर में रख देते हैं। तो जो रोजमर्रा की चीजें हैं वो दो प्रकार की चीजें होती हैं, जिनको हम टेंजिबल और इनटेंजिबल भी बोलते हैं, जिनको छू सकते हैं, जिनको नहीं छू सकते, विजिबल और इनविजिबल भी बोलते हैं। तो विजिबल के अंदर में गुड्स आ जाते हैं, क्या विजिबल के अंदर में गुड्स आ जाते हैं और इनविजिबल में आपको पता है एस I T याद कर लो, S I T services investment है ना, सर्विसेज क्या नाम है, सर्विसेज इंटरेस्ट और क्या नाम है आपका ट्रांसफर, ठीक है, इनकम प्रॉफिट जो मर्जी आप कहना चाहो, एस I T याद कर रखा ट्रांसफर, जो इनविजिबल है, जो इनको आप टच नहीं करते। अब पूरा फोकस हमारा यहाँ पर होगा इनके ऊपर में। ट्रेड डेफिसिट की जब हम बात करते हैं दोस्तों तो बहुत मेजर फोकस रहता है हमारा इसके ऊपर में, जो विजिबल है, जो गुड्स हैं उनके इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर में। क्या? उनके इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर में। तो हम यहाँ पर आ गए हैं, देखो फ्लो चार्ट से मैंने आपको समझाया, इस टॉपिक में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो क्या होगा, ट्रेड डेफिसिट हो रहा है। तो ट्रेड डेफिसिट होने का मतलब क्या है, आपका जो एक्सपोर्ट है वो कम है किससे, इंपोर्ट से। और रिसेंट टाइम में ये देखा गया कि हमारा जो एक्सपोर्ट है वो और कम हो गया, यानी कि जो आइटम हम क्या करते थे, एक्सपोर्ट करते थे, भारत से बाहर की तरफ में क्या करते थे, भेजते थे, वो आइटम कम हुए हैं और इंपोर्ट हमारा क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। अब इसको आप लिंक कैसे करोगे? अभी आपने एक लिस्ट सुनी होगी, एक बार सुनी होगी ना कि यूएसए ने भारत की करेंसी को जो मैनिपुलेटर वाली लिस्ट है, रिस्ट्रिक्टिव मॉनिटरिंग जो करेंसीज की लिस्ट थी, उससे क्या किया है, बाहर कर दिया है। ये सारी चीजें आपस में इंटरलिंक्ड होती हैं। दरअसल दोस्तों, जब किसी भी देश का ट्रेड डेफिसिट होता है, यानी कि दोस्तों क्या होता है, आप एक्सपोर्ट तो कम करते हो, इंपोर्ट ज्यादा करते हो। अब इंपोर्ट ज्यादा कर रहे हो दोस्तों, तो मतलब क्या है, आप डॉलर में पेमेंट कर रहे होगे ना, पेमेंट किसमें हो रही होगी, डॉलर के अंदर में हो रही होगी, यानी कि आपको नीड किसकी है, डॉलर की नीड है। और आप किसके खिलाफ में एक्सचेंज कर रहे होगे, रुपए के बेसिस पर एक्सचेंज करोगे। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूं यार कल मुझे एक मैकबुक मंगाना है एप्पल का, यूएसए से मंगाऊंगा, तो मैं क्या करूंगा, अपने रुपए को एक्सचेंज करूंगा किसके मुकाबले, डॉलर के मुकाबले में, यानी कि डिमांड किसकी होगी, डॉलर की होगी, और रुपए की क्या होगी, सप्लाई होगी। तो ये आप साधारण सा नियम जानते हैं, जब जिसकी डिमांड बढ़ती है उसकी क्या होती है, वैल्यू भी क्या होती है, इंक्रीज होती है। जिसकी सप्लाई ज्यादा हो जाती है उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, कम हो जाती है। आप जरूरत से ज्यादा समय मोबाइल पर अवेलेबल रहो अपने मित्र के लिए या अपने मतलब क्या ना है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड रिलेशनशिप, किसी भी चीज़ के अंदर में, तो क्या होती है, वैल्यू कम होती है ना, डिमांड बढ़ना, जब कम रहोगे तो डिमांड, ठीक है, ठीक है, क्लियर। तो प्लीज़ याद रखिएगा ये चीज़। अब ये चीज़ समझने की कोशिश करिएगा। अब ये यहाँ पर परेशानी हो रही है क्योंकि हमारा इंपोर्ट लगातार बढ़ रहा है, यानी कि डॉलर की डिमांड लगातार बढ़ती जा रही है। अब डॉलर की डिमांड लगातार अगर बढ़ रही है दोस्तों, तो परेशानी क्या हो रही है, हमारा रुपया वीक हो रहा है, उसकी वैल्यू क्या हो रही है, वीक हो रही है। और रुपए की वैल्यू वीक होने के कारण में दोस्तों, रुपए की वैल्यू वीक होने के कारण में फर्दर हमारा इंपोर्ट और ज़्यादा महँगा होता जाएगा और फर्दर रिपोर्ट में इंपोर्ट महँगा होता जाएगा, फिर और करेंसी वीक होती रहेगी। क्या होती रहेगी? और करेंसी वीक होती रहेगी। तो उसके कारण में हमारा ये ट्रेड डेफिसिट क्या होता रहेगा, इंक्रीज होता रहेगा। और ट्रेड डेफिसिट इंक्रीज होने का मतलब ये होता है दोस्तों, आपका फॉरेक्स रिजर्व कम होना। फॉरेक्स रिजर्व कम होने का मतलब ये होता है आपका फॉरेस्ट कवर, जो आपके अंदर में फॉरेक्स का जो कवर है वो कम होना, और फॉरेक्स का कवर कम होने का मतलब बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस की तरफ आपको बढ़ने की बात कर देते हैं, जैसे श्रीलंका के अंदर में हुआ था। ठीक है, तो प्लीज़ यहाँ पर आप समझने की कोशिश करिएगा, ट्रेड डेफिसिट जितना ज़्यादा इंक्रीज होगा उतना ज़्यादा क्या है, नुकसानदायक है, और उतना ज़्यादा आपका क्या होगा, रुपए की वैल्यू क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। अब रुपया मान के चलिए मेरे को मार्केट में नजर आ रहा है रुपए की वैल्यू कम हो रही है, मैं क्यों इन्वेस्ट करूंगा? आज मान के चलिए मेरे को एक डॉलर के बदले में कितने अस्सी रुपए मिल रहे थे, मैंने एक डॉलर इन्वेस्ट कर दिया। बाद में मुझे समझ में आ रहा है कि अब मेरे को एक्सचेंज कराना पड़ेगा, मान के चलो मैंने कमा लिए दो सौ चालीस रुपये, ठीक है, वहां पर। अब मैं तो अगर एक्सचेंज कराऊं, अपने पैसे वापस लूं तो कितने हो जाएंगे, अस्सी रुपये का डॉलर है, यानी कि मुझे तीन डॉलर रिटर्न मिलने चाहिए। अब मान के चलो मैं फ्यूचर में स्पेकुलेट कर रहा हूं कि डॉलर के मुकाबले रुपया और गिरेगा। अब रुपया गिरेगा यानी कि क्या होगा, एक डॉलर के मुकाबले मान के चलो एक सौ बीस रुपया हो गया, तो मैं रिटर्न जब करवाऊंगा, रिटर्न की जो वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, यानी कि मेरे को रिटर्न में कितने मिलेंगे, सिर्फ दो डॉलर मिलेंगे। तो यानी कि जो फ्यूचर के अंदर में जो इन्वेस्टमेंट होती है वो भी क्या होती है, हर्ट होती है करेंसी के डेप्रिशिएट होने से। दूसरी चीज, अगर आप मान के चलिए आप शॉर्ट टर्म लोन लेते हो, लोन तो आपने डॉलर में लिया है, पैसा उसमें लिया है, अब उसको आप पेमेंट जब आप कर रहे होगे तो करेंसी हमारी जब डेप्रिशिएट करेगी तो आपको क्या करना पड़ेगा, और ज्यादा पे करना पड़ेगा, ये भी नुकसानदायक है, ठीक है। और इंपोर्ट हम क्या क्या करते हैं, ऑलरेडी आपको पता है कि ऑयल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, इसलिए हमारा इंपोर्ट भी लगातार बढ़ता जा रहा है, ठीक है। हाँ अनन्या जी, क्लाइमेट और कोल क्राइसिस उनके बारे में भी हम बात करेंगे, ठीक है। अब किसी ने क्वेश्चन पूछ लिया कि ये कैसे रिकवर किया जाएगा, तो उसके लिए बड़े मज़ेदार काम किए जा रहे हैं, और यहीं पर ही लिंक करो यूएसए का। वो दरअसल यूएस का जो ट्रेजरी डिपार्टमेंट है वो वर्ल्ड के अंदर में करेंसीज के ऊपर में नज़र रखता है, करेंसीज के ऊपर में नज़र रखता है कि कौन सी कंट्री अपनी करेंसी को मैन्युपुलेट कर रही है। अब आप कहेंगे भैया ये चिड़िया का किस नाम है। दरअसल नॉर्मली ये कहा जाता है कि मार्केट के अंदर में अगर डिमांड एंड सप्लाई नेचुरल चले, उसके हिसाब से अगर करेंसी ऊपर जा रही है नीचे जा रही है, ये ट्रेडिशनली बढ़िया है। लेकिन अगर कोई कंट्री जानबूझकर करेंसी को ऊपर करे नीचे करे, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और यूएसए चाइना की करेंसी को क्या कहता है, मॉनिटरिंग लिस्ट में रखता है। इंडिया की करेंसी को भी मॉनिटरिंग लिस्ट में रख रहा था, लेकिन परसों एक दिन पहले उससे क्या किया हमने, उस करेंसी से अपने आप को बाहर ले लिया। क्यों? उसके पीछे रीजन ये है क्योंकि यहाँ पर अब जब आ जाता है आरबीआई का रोल आ जाता है। आरबीआई कहता है कि मार्केट में डॉलर की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ रही है। अब डिमांड ज्यादा बढ़ रही है और रुपए की सप्लाई बहुत ज्यादा हो गई है, तो क्यों ना एक काम किया जाए, इसकी सप्लाई को, डॉलर की सप्लाई को इंक्रीज किया जाए। तो आरबीआई क्या करेगा, आरबीआई के पास में जो फॉरेक्स रिजर्व होता है वो उसका इस्तेमाल करेगा। आरबीआई क्या करेगा, उसके पास में मान के चलो फॉरेक्स रिजर्व में डॉलर है, वो मार्केट में जाएगा, इंटरनेशनल मार्केट में, कहेगा भाई साहब मुझे एक लाख डॉलर के, मैं एग्जांपल दे रहा हूं, वैसे इससे होता नहीं है, मुझे एक लाख डॉलर के बॉन्ड खरीदने हैं। अब मान के चलो भारत ने एक लाख डॉलर के अगर बॉन्ड खरीदे, यानी कि एक लाख डॉलर मार्केट में क्या होंगे, सप्लाई होंगे, यानी कि डॉलर की सप्लाई क्या होगी, बढ़ जाएगी। तो उसके रेस्पेक्ट में हमारी जो करेंसी है जो इतनी ज्यादा डेप्रिशिएट हो रही थी वो धीरे धीरे क्या होगी, स्टेबलाइज होनी शुरू होगी। तो प्लीज याद रखिएगा आरबीआई के पास में या सेंट्रल बैंक इसीलिए फॉरेक्स रिजर्व को बनाकर रखते हैं कि जरूरत पड़ने पर वो क्या कर सके, इसका यूज कर सके अपनी करेंसी को स्टेबलाइज करने के लिए। ठीक है, ठीक है, क्लियर है। तो अगर मॉनिटरिंग लिस्ट से हट जाएगा तो भारत क्या कर सकता है, फॉरेक्स रिजर्व का इस्तेमाल कर सकता है। अब किसी ने पूछा चाइना वाला रोल, चाइना बड़ा शांत, शातिर और यू आर वेरी चालाक ब्रो, है ना, वो वाला गेम करता है। अभी मैंने आपको बताया करेंसी जब डेप्रिशिएट होती है तो क्या होता है, आपका इंपोर्ट महँगा हो जाता है, लेकिन इसके कई फायदे भी मिलते हैं। अगर आपके यहाँ पर मार्केट अगर रेडी है तो उसके फायदे ही मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए अभी मैं यूएसए में बैठा हूँ, यूएसए में बैठा हूँ, मैंने कहा एक डॉलर में अस्सी रुपए का सामान मैं इंडिया में परचेस कर सकता हूँ, है ना। लेकिन अगर मान के चलो करेंसी हमारी डेप्रिशिएट होगी, अब एक डॉलर की कीमत कितनी हो चुकी है, सौ रुपए, फॉर एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ सौ रुपए। तो यानी कि मैं यूएसए में बैठा बैठा ये कहूँगा यार मैं सौ रुपए का सामान खरीद सकता हूँ। यानी कि ये एक पॉजिटिव साइड भी होता है कि अगर आपकी करेंसी डिप्रिशिएट कर रही है तो आपका एक्सपोर्ट भी इंक्रीज कर सकता है, कर सकता है, हमेशा करता नहीं है। क्यों? क्योंकि आपकी मार्केट भी उस प्रकार से रेडी होनी चाहिए। अपनी करेंसी को डिप्रिशिएट तो कर लो, लेकिन किसको एक्सपोर्ट करोगे, क्या एक्सपोर्ट करोगे, है क्या तेरे पास ऐसा जो मेरे पास नहीं है, ऐसा करके बात होगी। चाइना को इसका बेनिफिट ही मिलता है। चाइना ने बिल्कुल मशीनें लगा लगा के, लगा लगा के बहुत भारी प्रोडक्शन कर रखा है, जैसे सोलर पैनल। अब मान के चले जैसे उनकी करेंसी डिप्रिशिएट होगी तो सोलर पैनल, मैं अगर सोलर पैनल मंगा रहा हूँ तो मैं कहूँगा यार चाइना से मंगा रहा तो सस्ता मिल रहा है, ठीक है। तो इसका क्या होता है, मार्केट के अंदर में उस लेवल पर, मास लेवल पर प्रोडक्शन भी होना चाहिए, तब एक्सपोर्टर को क्या मिलता है, ओ, क्या मिलता है, बेनिफिट मिलता है, ठीक है, क्लियर है। तो ये topic please, balance of payment, trade, inflation, करेंसी डिप्रिशिएशन, सारी चीज़ें आपस में क्या करिएगा, कनेक्ट करते रहिएगा, ठीक है। हाँ, कैपिटल इन्वेस्टमेंट भी इंक्रीज होगा दोस्त, बिल्कुल, ठीक है, क्लियर है। तो आई थिंक सारी की सारी चीज़ें क्या है आप समझ पाए होंगे, ठीक है, ठीक है। इंपोर्ट के ऊपर में तो हम सबसे ज़्यादा डिपेंड करते हैं। आपके घर में भी और मेरे घर में भी आप खुद मान के चलो कितना सोना रखा होगा, क्या इतना सोना पहनता है कोई? नहीं पहनता। लेकिन उस सोने, सोने को क्या करते हैं हम, इन्वेस्टमेंट के रूप में मंगा कर रख लेते हैं, है ना। और सोना क्या करते हैं हम, इंपोर्ट करते हैं, तो यानी कि उसका हमारी करेंसी पे असर पड़ रहा होगा ना। पेट्रोल डीजल हम इस्तेमाल करते हैं तो उसके कारण भी हमारी करेंसी पे असर पड़ता है, क्योंकि पेट्रोल डीजल इंपोर्ट करते हैं। इन्हीं सब कारणों से तो क्या कर रहे हैं, गवर्नमेंट ज़्यादा फोकस कर रही है कि इंपोर्ट क्या किया जाए, कम किया जाए। सोने की जगह पे खरीदने की जगह भैया कागज़ का टुकड़ा ले लो, जिस पे लिख के दे देंगे आपको कि भाई साहब हाँ ठीक है, इतना सोना आपके पास है, इतना रिटर्न आपको मिल जाएगा। क्यों खरीदना सोना? ऑयल की जगह पे इलेक्ट्रिक व्हीकल इस्तेमाल कर लो भाई, ट्रांसपोर्ट व्हीकल इस्तेमाल कर लो, ट्रांसपोर्ट में इलेक्ट्रिक व्हीकल इस्तेमाल कर लो, हाइड्रोजन व्हीकल को इस्तेमाल कर लो, ठीक है, सारी की सारी चीज़ें कर लेंगे, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। किम जोंग उन कोरिया वाले भाई साहब, समस्या बड़ी गंभीर है और गंभीर समस्या को गंभीर तरीके से सुलझाया जाएगा, टेंशन मत लो। अब ये तो आपके मैनिफेस्टेशन है कि आपने मतलब किताब खोलते हैं तो आपको अपनी आपकी गर्लफ्रेंड जी याद आती है, वो बात अलग है, ठीक है। किसी किसी को लबासना याद आता है, किसी किसी को यूपीएससी याद आता है, किसी किसी को स्वप्ना याद आता है। स्वप्ना यानी कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जो अकेडमी है आपकी आईपीएस की ट्रेनिंग के लिए हैदराबाद के अंदर में, उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर। हाँ, न्यूक्लियर फ्यूल की बात करते करते हैं, मतलब न्यूक्लियर एनर्जी की बात करते हैं कि न्यूक्लियर पावर से हम क्या करें, वहाँ से हम इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन करें। क्या करें, इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन करें, ठीक है, क्लियर। चलें नेक्स्ट आर्टिकल को पढ़ते हैं। यूएन की रिपोर्ट आई है। यूएन की कौन सी रिपोर्ट है? United Nations Population Fund, UNFPA, ठीक है, उनकी एक रिपोर्ट आई है। वो ये कह रहे हैं कि भारत के अंदर में जो जनसंख्या है, ठीक है, क्या जनसंख्या है वो क्या है, स्टेबलाइज हो रही है। अब ये क्या है, न्यूज़ मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है प्रेजेंट सिनारियो में। जब प्रेजेंट सिनारियो के अंदर में भारत सरकार, भारत देश के अंदर में ये कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है कि पॉपुलेशन कंट्रोल बिल लाना चाहिए, जनसंख्या को हमें रोकना है, इसलिए क्या है ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए हो जाता है। आप सभी जानते हैं दोस्तों। अब कुछ चीज़ें टॉपिक हैं जो मैं आपके साथ में इंटरकनेक्ट करके बताऊंगा, मेरे साथ में बने रहिएगा, लास्ट तक आपको मज़ा आएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, लास्ट तक आपको मज़ा आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको मैं शुरू करता हूँ पॉपुलेशन।
सही समय पर बढ़ जाए तो वरदान है, और सही समय पर ना बढ़े तो अभिशाप है, है ना। और ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाए तो भी अभिशाप है। पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा बढ़ने के कारण में आप जीएस पेपर वन में अगर आप देखेंगे issues related to population growth, वहां से रिलेटेड ये क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। वैभव जी आप थोड़ा सा यहाँ पर प्रेजेंट में कॉन्सेंट्रेट करिए, और अगर आप थोड़ा सा अगर देख रहे हो तो दोस्तों पीआईबी का नवंबर का फर्स्ट वीक का ऑलरेडी कल हो चुका है, उसकी वीडियो भी ऑलरेडी शेयर हो चुकी है टेलीग्राम पर भी, पीडीएफ भी उसकी ऑलरेडी शेयर हो चुकी है, ठीक है, ठीक है, क्लियर। तो ये सारी की सारी चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। जनसंख्या बढ़ने से सबसे पहली बात तो आपके पास में वर्क फोर्स इंक्रीज हो सकती है, ये इसका बेनिफिट है। लेकिन ज़्यादा इंक्रीज हो जाए तो उसके कारण नुकसान क्या होता है, रिसोर्सेज का क्रंच होता है। पानी तो उतना ही है, रिसोर्सेज उतना ही है, जनसंख्या बढ़ती जाएगी तो ये क्या हो जाएगी, बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी। क्या हो जाएगी, बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी। तो पॉपुलेशन कंट्रोल की बात बार बार करी जा रही है। अब भारत के अंदर में बात की जाए तो ये कहा जा रहा है कि आने वाले समय में विश्व के अंदर में सबसे ज़्यादा जनसंख्या हमारी रहेगी, और उसके अंदर में यंग पॉपुलेशन वाली जो जनसंख्या है वो हमारी सबसे ज़्यादा रहेगी, यानी कि पंद्रह से उनसठ गिन लीजिए, ठीक है, सबसे बड़ी जनसंख्या हमारी रहेगी। लेकिन दोस्तों क्या होता है, ज़्यादा पॉपुलेशन के बढ़ने से फूड सिक्योरिटी का इशू, सिक्योरिटी का इशू, क्या नाम है, रिसोर्सेज के क्रंच का इशू, माइग्रेशन का इशू, ठीक है, हायर डेंसिटी, जितनी ज़्यादा डेंसिटी होती है वहाँ पर दोस्तों आपकी एक और चीज़ समस्या होती है, जो डिसीजेज होती हैं, जो कम्युनिकेबल डिसीजेज, वो भी क्या होती हैं, बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो काफ़ी समय से मांग चल रही है कि क्यों ना पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जाए। क्या है, क्यों ना पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जाए। तो पॉपुलेशन को कंट्रोल करने की जब हम बात करते हैं तो ये कहा गया कि क्यों ना कोई पॉपुलेशन कंट्रोल बिल लाया जाए और उस बिल के तहत में ये इंश्योर किया जाए, जैसे चाइना के अंदर में किया गया कि भैया आपके वन वन चाइल्ड पॉलिसी, उसके तहत में कहा गया कि भैया इससे ज़्यादा अगर आपके बच्चों के तो आपको जो सुविधाएं मिलती हैं वो नहीं मिलेंगी। ये चीज़ बार बार कहा जाता है। क्या भारत में इसको लाने की आवश्यकता है? तो हम भारत के अगर पूरे नक्शे को देखें, मैप पर मत जाइएगा मेरे, मैं भारत को ऐसे ही बना देता हूँ, अखंड भारत का अपना सपना लेकर चलना चाहिए। तो ये क्या बात कर रहे हैं, ये चीज़ समझिएगा। ये कहा जाता है कि जो ऊपर वाला बेल्ट है, यहाँ की जनसंख्या, यहाँ की पॉपुलेशन क्या है, बहुत ज़्यादा है, और यहाँ की जो जनसंख्या है वो बहुत कम है, मतलब रिस्पेक्टिवली दोनों के आपस में, ठीक। तो इसलिए पॉपुलेशन कंट्रोल हमें करना चाहिए। लेकिन ये रिपोर्ट आई है और आपको पता होगा नेशनल जो आपका फैमिली हेल्थ सर्वे है, ठीक है, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फाइव, वो ऑलरेडी कह चुका है कि हमारे, देखिए टोटल फर्टिलिटी रेट क्या होता है, पर वुमेन पे कितने बच्चे होते हैं उसको एवरेज को हम बोलते हैं टोटल फर्टिलिटी रेट। तो दरअसल अगर मान के चलिए फर्टिलिटी रेट आपका 2.1 है तो उसको आइडियल माना जाता है। क्या माना जाता है? उसको आइडियल माना जाता है कि इतनी जनसंख्या मतलब हर विमेन के ऊपर में अगर 2.1 बच्चे हो रहे हैं तो ये आइडियल है। मतलब इसका मतलब ये नहीं कि दो बच्चे और एक टेन परसेंट बच्चा, नहीं, एवरेज निकाला है, किसी के तीन होंगे किसी के चार होंगे, लेकिन पूरी जनसंख्या को मिलाया जाए तो 2.1 अगर क्या है आइडियल है। अगर इतना होता है तो देश के अंदर में इतने बच्चे पैदा हो रहे हैं जितने बच्चे मर रहे हैं, मतलब बच्चे नहीं, जितनी जनसंख्या का डेथ हो रही है उतने ही बच्चे क्या हो रहे हैं, पैदा हो रहे हैं, यानी कि ईजिली रिप्लेस कर देंगे वर्कफोर्स को। लेकिन हमारे यहाँ पर कई सारे देश के अंदर, मतलब कई सारे स्टेट के अंदर में, स्टेट क्या वो तो देश के बराबर ही है, उनकी जनसंख्या ऐसी है कि ये चार तक था, कई जगह पे पाँच था, कई जगह पे छः था। तो उसको कंट्रोल करने के लिए बहुत ज़्यादा एक्शंस लिए गए। इसीलिए आपको ध्यान होगा एडवर्टीजमेंट आना, कॉन्ट्रासेप्टिव्स के एडवर्टीजमेंट आना, ये सब चीज़ें इसीलिए आती थी कि गवर्नमेंट का बहुत ज़्यादा फोकस रहता था कि कैसे बच्चों को, क्या मतलब कैसे पॉपुलेशन को स्टेबलाइज किया जाए। ठीक है, क्या किया जाए, स्टेबलाइज किया जाए। National family health survey and even दोस्तों अभी जो यूएन की रिपोर्ट आई है वो ये कहते हैं कि 2.0 हो चुका है। यहां से थोड़ी सी खतरे की घंटी आपको नजर आनी चाहिए। नो डाउट इससे पॉपुलेशन कंट्रोल तो हो रही है, लेकिन कहीं ऐसा ना हो हम आइडियल से अगर थोड़ा सा कम हो जाएं तो चाइना वाली सिचुएशन हो सकती है, जापान वाली सिचुएशन हो सकती है कि हमारे पास एक समय पर आकर, यानी कि 100 साल के बाद या 50 साल के बाद में वहां पर यह परेशानी हो जाए कि हमारे पास में सफिशिएंट अमाउंट में, सफिशिएंट नंबर के अंदर में हमारे यहाँ पर क्या हो, जो बच्चे हैं, जो यंग पॉपुलेशन है वो ना हो। तो ये भी एक बहुत बड़ा कंसर्न है। तो इसको आप लिंक कर सकते हैं। आपसे अगर पूछा जाए कि क्या do you think there is a urgent need of population control bill, तो आप कहेंगे कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पर क्या आ रही है, ठीक है, क्या है यहाँ पर, यहाँ पर ये चीज़ हमें नज़र आ रही है कि ये, ये समस्या है और नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की रिपोर्ट ये कह रही है कि 2.0 पे पहुंच चुके हैं। तो अगर हम बहुत एग्रेसिवली चले जाएंगे तो कहीं ऐसा ना हो जाए कि हमारी पॉपुलेशन आइडियल जो रिप्लेसमेंट रेट होता है उससे भी कम पहुंच जाए, और ये क्या है, देश के लिए नुकसानदायक होगा। ठीक है, तो प्लीज़ याद रखिएगा। तो पॉपुलेशन स्टेबलाइज क्यों हुई है, उसके पीछे रीज़न क्या क्या है। सबसे पहली बात तो रीज़न ये है दोस्तों, लिटरेसी, पढ़ाई लिखाई धीरे धीरे इंक्रीज हो रही है, जानकारी, जागरूकता ये सब इंक्रीज हो रही है। वो एक रीज़न है जिसके कारण में हमारे यहाँ पर जो क्या नाम है पॉपुलेशन स्टेबलाइज हो रही है। ठीक है, पहली बात तो ये। दूसरा रीज़न जो कॉन्ट्रासेप्टिव, एक तो गवर्नमेंट के लेवल पर देखा जाए जो प्रोटेक्शन और कॉन्ट्रासेप्टिव्स की बात की जाती है, उनको ज़्यादा क्या किया जा रहा है, इंक्रीज किया जा रहा है, इन्हेंस किया जा रहा है। साथ में लिटरेसी के कारण में गर्ल्स, विमेन, बॉयज़, ये सब के सब जो रिलेशन के अंदर में है वो भी क्या हो रहे हैं, थोड़ा सा अवेयर हो रहे हैं। तीसरी चीज़ दोस्तों, इसके पीछे आप रीजन इन्फ्लेशन को भी दे सकते हैं। अब ये वाला पॉइंट एनालाइज करके ही आएगा। देखिए कुछ इलॉजिकल नहीं है इसके अंदर। इन्फ्लेशन एक रीजन है जिसके कारण महँगाई बढ़ रही है, और महँगाई बढ़ने के कारण में क्या हो रहा है कि भैया चार बच्चे की बढ़ी जाए एक बच्चे को पाल लें वही बहुत बड़ी बात है। तो ये भी एक रीजन है, ठीक है, ये भी एक और चीज़ समझिएगा, ठीक है। तीसरा रीजन आप यहाँ पर ये समझिएगा, इससे एक और चीज़ समझ में आती है कि विमेन एम्पावरमेंट भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। जहां पर विमेन अवेयर हो रही हैं, जहां पर विमेन क्या हो रही हैं, धीरे धीरे क्या नाम है चीज़ें समझ रही हैं और वो अपने पॉइंट को लेकर क्या कर रही हैं, वहां पर क्या हो रही है, वोकल हो रही है। क्या हो रही है वहां पर, वोकल हो रही है, ठीक है, क्लियर है। तीसरी चीज आप ये कह सकते हैं जॉब। अब इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है तो ज्यादातर लोग क्या कर रहे हैं, जॉब के अंदर में, इन सब चीजों के अंदर में भी क्या कर रहे हैं, इंगेज हो रहे हैं, इस कारण से भी हमारी पॉपुलेशन कंट्रोल हो रही है, ठीक है। एक और चीज आप क्या ऐड कर सकते हो क्या, जो हमारे पास में नंबर ऑफ मीडियम्स हैं एंटरटेनमेंट के, कम्युनिकेशन के, वो भी चीज़ें क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। सोशल मीडिया को भी आप क्या कर सकते हैं, इसके अंदर में ऐड कर सकते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। तो एजुकेशन, ठीक है, आप सारे ये देखिए कितना बढ़िया हमने इसके अंदर में एनालिसिस कर लिया। तो प्लीज़ इंडिया के अंदर में जनसंख्या क्या होना, ये चीज़ें आपको पता है कि क्यों स्टेबलाइज हो रही है, ऑलरेडी हमने डिस्कस किया। हमारे यहाँ पर जो फर्टिलिटी रेट है वो कहाँ पर चला गया वो भी हमने डिस्कस कर लिया। लेकिन क्या क्या एक और चीज़, एक और रीज़न हो सकता है, बहुत अच्छा बात करिए, धीरे धीरे ऐसे हेल्थ के इश्यूज भी आ रहे हैं एनवायरनमेंट के कारण में, जिसके कारण में जो इनफर्टिलिटी है, जो बच्चा ना हो पाने की समस्याएं हैं, ये भी धीरे धीरे क्या हो रही हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है इसके अंदर में। तो प्लीज़ ये सब चीज़ें भी क्या करते रहिएगा, ऐड करते रहिए, ठीक है। तो हमने ये सारी चीज़ें डिस्कस कर ली, लेकिन यहाँ से हम एक पॉइंट और आगे आएंगे, ठीक है, एक पॉइंट और आगे आएंगे। वो जो पॉइंट को मैंने आपके साथ में डिस्कस किया, जिसके बारे में बार बार बात कर रहा हूँ कि क्या भारत को अभी पॉपुलेशन कंट्रोल की आवश्यकता है, क्या भारत को अभी पॉपुलेशन कंट्रोल की आवश्यकता है? तो आप ये कह सकते हैं इसके अंदर में यस भी कह सकते हैं और नो भी कह सकते हैं, ठीक है। इसके पीछे एक और एंगल है जिसको हम कम्युनल एंगल भी कहते हैं, रिलीजियस एंगल भी कहते हैं। दरअसल आजकल ये भी एक नोशन बना है कि, और ये चीज़ नोशन नहीं है, ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है कि डेमोग्राफी को चेंज करने के लिए भी क्या किया जाता है, पॉपुलेशन को इंक्रीज करना एक मेजर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। अगर पर्टिकुलर रीजन के अंदर में मान के चलिए आप चाहते हैं, मान के चलिए यहाँ पर सौ लोग रहते हैं, ठीक है, सौ में से पचास एक कम्युनिटी के, पचास दूसरी कम्युनिटी के रहते हैं। अब मान के चलिए एक कम्युनिटी के अंदर में जो बर्थ है, जो फर्टिलिटी रेट है वो कम है, लेकिन दूसरे अगर कम्युनिटी के अंदर में फर्टिलिटी रेट ज़्यादा है, तो वहाँ पर एक इशू ये भी आ सकता है कि धीरे धीरे करते समय पर ये सौ में जहाँ पर ये पचास थे ये क्या हो जाए, तीस हो जाए, और वहाँ पर ये क्या हो जाए, वहाँ पर ये सत्तर हो जाए। तो डेमोग्राफी चेंज होना ये भी एक मेजर इशू है इसके साथ में, पॉपुलेशन के साथ में दोस्तों। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, हाँ, आप सारी की सारी चीज़ें क्या करते रहिए, ऐड करते रहिए। अब मैं हर एक चीज़ तो यहाँ पर नहीं बता सकता ना, ठीक है, क्लियर है। तो अब रीजन बहुत सारे आप लिख सकते हो। देखिए आपको रीजन लिखना है, क्वेश्चन आ जाए तो आप लिख सकते हो कि क्या क्या रीजन हो सकते हैं। लिखिए, हर रीजन के पीछे अपना लॉजिक दीजिए और आंसर कंप्लीट कर लीजिए। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। तो ये टॉपिक प्लीज इस चीज को प्रिपेयर करते रहिएगा। तो आप येस और नो दोनों आंसर दे सकते हैं कि हाँ जरूरत है तो उसके लिए क्या क्या मेजर्स लिए जाने चाहिए कि पॉपुलेशन को कैसे कंट्रोल किया जाए, और अगर आपको लगता है कि नहीं अभी जरूरत नहीं है तो क्या क्या चीजें हो चुकी हैं आप चीजें वहां पर लिखेंगे। ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है। तो एक और चीज समझिएगा, यहां से एक और चीज पॉइंट ऐड कर सकते हैं आप कि टोटल फर्टिलिटी रेट को आप फिर लोकसभा से भी लिंक कर सकते हैं कि, और जो फाइनेंस कमीशन के रिकमेंडेशन होती है उससे भी लिंक कर सकते हैं कि पॉपुलेशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है किसके अंदर में, कि कितने रिसोर्सेज किस स्टेट को एलोकेट किए जाएंगे, ठीक है, उसके अंदर में भी। ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। यस, आपको यस और नो में ही जाना है, ठीक है। आप सीधा सीधा बात करिए कि, क्योंकि देखिए आपको मैं एक सिंपल सी बात आपको समझाने की कोशिश करूं कि इधर की तरफ अगर जाएं हम तो गवर्नमेंट का बहुत ज़्यादा फोकस है इन सब चीज़ों को लेते हुए, नेशनल सिक्योरिटी इन सब चीज़ों को लेते हुए कि हाँ इन कारण से पॉपुलेशन का कंट्रोल होना चाहिए। लेकिन क्या यूनिफॉर्मली पॉपुलेशन का कंट्रोल अगर हुआ तो क्या ऐसा तो नहीं है कि आने वाले समय में हमारे देश में इसकी भी समस्या हो जाए, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें क्या करेंगे आप वहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। और एक और चीज़ याद रखिएगा, मैं एक और चीज़ समझा रहा हूँ कि यहाँ पर जैसे हम बात कर रहे हैं, हम डिस्कस कर रहे हैं, आपने ये चीज़ नोटिस करी कि हमने बात करते करते ही कम से कम यहाँ पर हर एक इंडिविजुअल को, मैं और कुछ बात नहीं करता, कम से दो से तीन एक्स्ट्रा पॉइंट मिले होंगे। यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है और यही आपको हेल्प करेगा। बुक अगर पढ़ोगे, किसी नोटबुक को पढ़ोगे या कुछ भी पढ़ोगे तो वहां पर आपको क्या होगा, एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट। लेकिन जैसे हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, आप सोचिए कि कितने ज़्यादा पॉइंट्स आपको मिलते जा रहे हैं जिनको आप क्या कर सकते हो, फ्लो चार्ट के माध्यम से ऐड कर सकते हो, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। तो प्लीज़ याद रखिएगा, ये कह रहे हैं कि जो फर्टिलिटी रेट है अगर देखा जाए, अभी हमारा देखा जाए तो ग्रेटर देन 2.1 अभी भी किसका किसका है, बिहार, मेघालय, यूपी, झारखंड, मणिपुर, ठीक है। और 1.7 से लेकर और 2.1 तक किन किन का, एमपी, राजस्थान, इन सब का है। 1.4 से और इक्वल और कम किसका है, देखिए आप देखिए चंडीगढ़, जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, अंडमान निकोबार। अब ये थोड़ा सा क्या हो जाता है, मैटर ऑफ कंसर्न हो जाता है, ठीक है, क्लियर है। सोशल मीडिया कैसे, ये पूछ रहे हैं बार बार। पहले मतलब इस चीज़ को समझिए, ये चीज़ गलत नहीं है। आपको पता है कि एक समय ऐसा आया था कि टेलीविज़न की बात की गई, तो एक इलेक्शन के अंदर में टेलीविज़न बांटने की बात की गई, तो किसी ने पूछा कि टेलीविज़न क्यों बांट रहे हो, उन्होंने कहा कि पॉपुलेशन को कंट्रोल करेंगे। उन्होंने कैसे भाई, कि ये नेचुरली देखा गया कि अगर किसी इंसान के पास में और वेज होंगे अपने टाइम को स्पेंड करने के और अपने सारी चीज़ों को कनेक्ट करने के, तो वो क्या होगा, जो हमारे यहाँ पे पॉपुलेशन का कंट्रोल का जो मेजर है उसके अंदर में इनडायरेक्टली क्या कर सकता है, हेल्प कर सकता है। तो ये चीज़ समझिएगा, ठीक है। सोशल मीडिया एक तो ये एंगल हो गया। दूसरा, सोशल मीडिया सिर्फ और सिर्फ इसी चीज़ के लिए इस्तेमाल नहीं कि आपका टाइम कंज्यूम, आपको अवेयर भी करता है, चीज़ें आप तक पहुंचाता है, कैंपेन आप तक पहुंचाता है, ठीक है। तो ये क्या करता है, आपको एक प्रकार से और जागरूक करता है और आपकी चीज़ों को एनहांस करता है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर, ठीक है, क्लियर है। चलें, ठीक है, मैं सच बता रहा हूँ, ठीक है। तो प्लीज़ याद रखिएगा, मेन रीज़न क्या है, decline in fertility rate include increase in abortion, ये भी एक रीज़न है ऑलरेडी जिसके बारे में बात कर चुके हैं। और आप ये भी देख सकते हैं कि अबॉर्शन इंक्रीज और साथ में अभी क्या किया है, अब इसको आप लिंक करिए मैटरनिटी लीव्स के साथ में और उसके साथ में मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, उसके साथ में भी आप लिंक करिए, ठीक है। फैमिली प्लानिंग की बात कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर बात कर सकते हैं किसकी प्रोडक्शन की यूज़ करने की, कॉन्ट्रासेप्टिव के यूज़ करने की, इन सब चीज़ों की भी बात हो रही है, ठीक है। ये सब रीज़न है, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड, देखिए सारे के सारे रीज़न है, ऑलरेडी मैं बता रहा हूँ। अबॉर्शन एक रीज़न ऑलरेडी सारे हमने जो डिस्कस किया आपके साथ में। फैमिली प्लानिंग के अंदर में गर्ल का से होना ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लस में मेल और विमेन दोनों का अवेयर होना, कॉन्ट्रासेप्टिव्स का यूज़ करना, जो हेल्थ फैसिलिटीज़ है उनको लेकर अवेयर रहना, ये सारी सारी चीज़ें क्या है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्लियर। तो यूनाइटेड नेशन, और एक और चीज़ याद रखिएगा, वर्ल्ड के अंदर में कितनी पॉपुलेशन पहुंच चुकी है, 8 बिलियन। तो ये आपसे पूछा जाता है कि किसकी रिपोर्ट में पता चलता है, यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट में पता चलता है, यूएनएफपीए। तो यूएनएफपीए क्या है, यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड। ये क्या है, सब्सिडी ऑर्गन, ऑर्गन है किसका, union United Nation General Assembly का। और ये क्या है, UN economic and social council, इकोसॉक जिसको बोलते हैं, इसके तहत में इसका मैंडेट होता है। ये सारी सारी चीज़ें इससे रिलेटेड आपके यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
ठीक है, हो जाएगा। देखिए अब आप ये बताइए कि अभी तो पढ़ने का समय है, है ना, अभी तो हम नहीं और चीज़ों के ऊपर डिस्कस कर सकते, ठीक है, ठीक है, अभी अभी तो पढ़ने का समय है, अभी पढ़ाई कर लेते हैं, बाद में और चीज़ों के ऊपर डिस्कस कर लेंगे, ठीक। अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन का सॉल्यूशन क्या हो सकता है? एनपीआर, मैपिंग, ठीक है भाई, अबॉर्शन लीगल है भाई, ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं, ये तो एक्ट है हमारे यहाँ पर, अबॉर्शन लीगल है। नेक्स्ट आर्टिकल को शुरू करते हैं फटाफट से, वरना टाइम बहुत ज़्यादा कंज्यूम होता जाएगा, आज नंबर ऑफ आर्टिकल्स बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट आर्टिकल है दोस्तों, a call to avoid climate disaster. Heat waves आ रही हैं, ड्रॉट आ रहे हैं, फ्लड आ रहे हैं, ये सारी चीज़ें हो रही हैं और ये समय अभी आ चुका है कि आपको अब क्लाइमेट एक्शन के लिए एक साथ आना पड़ेगा, वरना आने वाले समय में दोस्तों परेशानी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। ये है इसका क्रक्स, ये है इसका क्रक्स इस आर्टिकल का। वो ये कह रहे हैं कि कॉप 27, क्योंकि इसकी मीटिंग कहाँ चल रही है, इजिप्ट के अंदर मीटिंग चल रही है, तो भैया जो डिज़ास्टर हैं वो आने वाले समय में और ज़्यादा क्या होंगे, इंक्रीज होंगे। और सिर्फ और सिर्फ डिज़ास्टर ही इंक्रीज नहीं हो रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों बहुत बड़ी परेशानी ये भी होगी, मैं ऑलरेडी आपके साथ कह चुका हूँ, फूड सिक्योरिटी वाला इशू। क्लाइमेट चेंज अगर होगा, एग्रीकल्चर के अंदर में, साइकिल के अंदर में चेंज होगा, तो फूड सिक्योरिटी का इशू आएगा, एनर्जी के ऊपर में इशू आएगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं यहाँ पर आप देखें फूड क्राइसिस हो रहा है, प्लस में आप अगर देखेंगे कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, क्लाइमेट चेंज होने के कारण में जो कंट्रीज है उनके ऊपर प्रेशर बन रहा है कि वो फॉसिल फ्यूल की जगह पे दूसरा फ्यूल क्या करें, यूज़ करना शुरू करें। अब जब फॉसिल फ्यूल यूज़ करना शुरू करते हैं तो आप एक चीज़ समझिएगा दोस्तों कि जो डेवलपिंग नेशन है, जो लीस्ट डेवलप्ड नेशन है, जो आइलैंड कंट्री है, वो अभी भी क्या करते हैं, इनके ऊपर में डिपेंड करते हैं। तो ये सारे के सारे क्या हैं, इश्यूज हैं। मैं इन शॉर्ट आपको बताऊं, आप सभी जानते हैं कि विश्व के अंदर में क्लाइमेट चेंज हो रहा है और क्लाइमेट चेंज का सबसे ज़्यादा नुकसान अगर किसी को हो रहा है तो पुअर नेशन को हो रहा है, लीस्ट डेवलप्ड नेशन को हो रहा है और डेवलपिंग नेशंस को हो रहा है। पहला पॉइंट, क्लाइमेट चेंज क्या हो रहा है, आप सभी जानते हैं कि ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन लगातार बढ़ता जा रहा है और ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को बढ़ने के कारण में हमारा जो नेचुरल बैलेंस है वो क्या हो रहा है, इम्बैलेंस की तरफ जा रहा है, इक्विलिब्रियम क्रिएट नहीं हो रहा है, है ना। ये भी चीज़ आप सभी के सामने जानते हैं और उसके कारण में बहुत सारे नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज हमें देखने को मिल रहे हैं। क्लाइमेट चेंज होने के कारण में दोस्तों बहुत बड़ी समस्या क्या है आपके यहाँ पर हमें ये चीज़ देखने में मिल रही है कि एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हो रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल, आप यहाँ पर मैं ऑलरेडी आपको कह रहा हूँ कि बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है कई जगह पे, कई जगह सूखा पड़ रहा है, कई जगह पे सडन फ्लड आ रहे हैं, कई जगह पर बीमारियाँ भी बढ़ रही हैं। इवन दोस्तों क्लाइमेट चेंज एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है जो कम्युनिकेबल डिसीजेज हैं उनको बढ़ाने में, जो एयरबॉर्न डिसीजेज हैं उनको बढ़ाने में, ठीक है। ये सारी की सारी चीज़ें क्या है, ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो वो ये कह रहे हैं कि भाई साहब कॉप 27 को अल्टीमेट रिजल्ट की तरफ आना पड़ेगा, जहाँ पर रिच कंट्रीज को क्या करना चाहिए, पे करना चाहिए पुअर कंट्रीज को कि वो क्लीन एनर्जी को क्या कर सके, अफोर्ड कर सके। फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट। दूसरी चीज दोस्तों, यहाँ पर एक चीज चीज कह रहे हैं कि अब आप अगर सिर्फ और सिर्फ प्लानिंग करते रह गए तो ऐसे नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज होंगे इरिवर्सिबल, जिनको चेंज दोबारा से नहीं किया जा सकता है। दूसरा पॉइंट। तीसरी चीज, ये क्लाइमेट चेंज हर चीज को एडवर्सली इंपैक्ट कर रहा है। पहला क्या इंपैक्ट कर रहा है, इकोनॉमी को इंपैक्ट कर रहा है। क्लाइमेट चेंज डायरेक्ट इकोनॉमी को इंपैक्ट करता है। मल्टीपल डिजास्टर्स आ रहे हैं, एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हो रहे हैं, फूड सिक्योरिटी का बहुत बड़ा क्या है, कंसर्न है। क्लाइमेट चेंज आपके इवन अमीर को अमीर बना रहा है, गरीब को गरीब बना रहा है। ये भी क्या है, यानी कि इनइक्वालिटी को भी क्या करा, धीरे धीरे इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। तीसरी चीज, हेल्थ के इश्यूज वो आने वाले समय में और ज्यादा क्या करेंगे, बढ़ेंगे। तो इन शॉर्ट वही है कि भैया अभी अगर नहीं जागे कॉप 27 के अंदर में तो कभी नहीं जागोगे। और अभी क्या है, आपको इसके अंदर में काम करना पड़ेगा, वरना आने वाले समय में ये परेशानी और बढ़ जाएगी, ठीक है। क्लाइमेट चेंज क्या है, ग्लोबल प्रॉब्लम है, जिसके लिए आपको कोऑपरेट करना पड़ेगा हर कंट्री के साथ में। कॉप 26 के अंदर में कंट्रीज ने कह तो दिया, लेकिन जो उन्होंने कहा उसके ऊपर में आधी से ज्यादा कंट्रीज ने भी एक्शन नहीं लिया है, आधी से ज्यादा कंट्रीज ने भी। अब अगर आप कह रहे हो एक्शन नहीं ले रहे हो तो अल्टीमेटली हो क्या रहा है, हमारे देश के अंदर में, विश्व के अंदर में ऐसी क्लाइमेट की जो वल्नरेबिलिटीज हैं वो लगातार क्या रहेंगी, बढ़ती रहेंगी। कई सारे आइलैंड नेशन तो दोस्तों डूबने की कगार पर हैं और इसके कारण में ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस भी क्रिएट होगा, कई देशों में माइग्रेशन भी होगा, कई जगह पर एक्सट्रीम बारिश होगी, कई जगह पर बहुत समय तक सूखा पड़ेगा और ये सब कुछ ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट ही होगा, ठीक है, क्लियर है। तो हर कोई अपना रशिया के ऊपर से रिलायंस कम कर, अब देखो रशिया यूक्रेन क्राइसिस, उसको भी एक रीजन बताया जा रहा है। देखिए एक चीज समझिएगा, अपने किए हुए कारनामे यूरोप बचाने के लिए, वेस्टर्न वर्ल्ड बचाने के लिए क्या-क्या करता है।
रशिया यूक्रेन की वॉर अभी हुई है और अपने देश के अंदर में वो जो फॉसिल फ्यूल की जो खोज उनकी चल रही है उसके लिए ब्लेम इन्होंने अभी से ही करना शुरू कर दिया कि रशिया यूक्रेन की वॉर हुई है, उसके कारण में हर देश को एनर्जी की जरूरत है और इस कारण से हर देश क्या कर रहा है, अपने दे, अपने देश के अंदर में जो कोयले की खदान है, फॉसिल फ्यूल की खदान है, उसको खोजने में लगा हुआ है। ठीक है, ये चीज करने में लगा हुआ है। तो ये भी चीज समझिएगा कैसे ब्लेम गेम भी डाला जाता है। जैसे डेवलप्ड नेशन हमेशा क्या करते हैं, डेवलपिंग नेशन के ऊपर ब्लेम डालते हैं। ठीक है, ये भी चीज याद रखिएगा। ठीक है, अब एक और चीज समझिएगा, रिच कंट्रीज वो जो अगर देखा जाए, a one in eight people in the world today but are responsible for half of the greenhouse gases. ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जो रिच कंट्रीज हैं अगर उनकी पॉपुलेशन को देखा जाए तो आठ में से एक है, यानी कि पॉपुलेशन इतनी कम है। लेकिन अगर वर्ल्ड के अंदर में ग्रीन हाउस गैसेस को देखा जाए तो आधे से ज्यादा ग्रीन हाउस गैसेस के पीछे इनका रीजन है। ठीक है, क्लियर। तो ये बहुत बड़े क्या है इश्यूज हैं जिनको अभी क्या करना पड़ेगा, आपको सॉल्व करना पड़ेगा, वरना आने वाले यानी कि अर्जेंसी आपको शो करनी पड़ेगी और फिर आपको उस जो आपने डिसीजन लिया है उसके ऊपर में एक्शन लेना पड़ेगा, वरना आने वाले समय में बीमारियाँ और बढ़ेंगी, डिजास्टर और बढ़ेंगे, क्राइसिस और बढ़ेंगे, और ये क्या होगा, आने वाले समय में वर्ल्ड के लिए बहुत बड़ा एक क्राइसिस होगा जिसके लिए सब जिम्मेदार होंगे, कोई एक जिम्मेदार नहीं होगा। हर्ष जी आपकी बात सुन ली दोस्त, ठीक है, आपकी बात सुन ली। देखिए कोई यूनिक सॉल्यूशन नहीं हो सकता। पहली बात तो ये समझिएगा कि आपको यहाँ पर ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि जब तक चीज़ें वॉलंटरी बेसिस पर रहेंगी तब तक वहां पर एक चीज़ समझिएगा कि नेशन कभी भी कमिटमेंट अपना शो नहीं करेंगे कि कुछ एक्शन लेना है। वहां पर ये चीज़ समझने की कोशिश करिए कि हर नेशन वहां से बचने की कोशिश करेगा, एस्केप करने की कोशिश करेगा। तो ये बहुत बड़ी क्या है, एक समस्या है। ठीक है, दूसरी चीज यहाँ पर एक और बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी। सॉल्यूशन देखिए ये हो सकता है, एक तो आपको लीगली बाइंडिंग एक कन्वेंशन की तरफ जाना चाहिए। जब आप हर चीज लीगली बाइंडिंग कन्वेंशन की तरफ जा सकते हो तो आप यहां पर क्यों नहीं लीगली बाइंडिंग कन्वेंशन की तरफ जा सकते हो? हर चीज में लीगली बाइंडिंग, रिफ्यूजी क्राइसिस, ये क्राइसिस, वो क्राइसिस में जा सकते हो, तो इसमें क्यों नहीं जा सकते भाई? पहली बात, हर कंट्री यहां पर अपनी सुविधा अनुसार चल रही है, पहली बात। दूसरी चीज दोस्तों, रिच कंट्रीज को मैंडेटरली ये करना चाहिए कि वो पर्टिकुलर कंट्रीज के अंदर में इन्वेस्ट करें, कुछ सर्टेन अमाउंट सैंक्शन करना चाहिए, और अगर कोई ना करे तो उसके लिए भी क्या करना चाहिए, बाइंडिंग, बाइंडिंग प्रिंसिपल्स होने चाहिए और उसके लिए भी कोई ना कोई पेनल्टी लगनी चाहिए। यानी कि स्ट्रिक्ट लेवल पर आपको क्या करना पड़ेगा, इन चीजों को आना पड़ेगा। तीसरी चीज बहुत इंपॉर्टेंट, ये चीज क्या है, आपको यूनिफॉर्मली ये चीज इंश्योर करनी पड़ेगी कि कौन-कौन सी कंट्रीज अपने टारगेट को अचीव कर रही हैं या नहीं कर रही। ठीक है, क्लियर।
ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है। तो प्लस में जैसे लाइफ मूवमेंट है मोदी जी ने जो दिया, ये वर्ल्ड के अंदर में पूरे वर्ल्ड के लिए क्या कर सकते हैं, एक मूवमेंट की तरह खड़ा किया जा सकता है। ये यूनिक सॉल्यूशन है, ये सच में यूनिक सॉल्यूशन है कि आप अपने लाइफस्टाइल को ऐसा बनाइए जो आपके क्लाइमेट को क्या करे, पॉजिटिवली इंपैक्ट करे, नेगेटिवली इंपैक्ट ना करे। ठीक है, क्लियर है, बिल्कुल रिया, समय कहाँ है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है। तो प्लीज़ ये टॉपिक क्लियर है, किसी को कोई डाउट? ठीक है, किसी को कोई डाउट? नेक्स्ट आर्टिकल है, ऑलरेडी यार पढ़ा हुआ आर्टिकल है और मैं दोबारा से आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की हम बात कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की हम बात कर रहे हैं। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का मतलब क्या, आप हमारे देश के अंदर में जानते हैं, एक यूनियन की सरकार है जिसको हम नॉर्मल भाषा के अंदर में सेंट्रल गवर्नमेंट बोल देते हैं, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हम बात करते हैं इनको आपस में एक दूसरे के साथ क्या करना चाहिए, कोऑपरेट करना चाहिए। क्या करना चाहिए, एक साथ आके कोऑपरेट करना चाहिए। लेकिन यहां पर ये चीजें कोऑपरेट होती हुई नजर नहीं आ रही हैं। हमने देखा है कि नीति आयोग का जो काम था वो क्या था कि कैसे कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को क्या किया जाए, आगे बढ़ाया जाए। लेकिन नीति आयोग इस चीज के अंदर में भी हमें फेल होता हुआ नजर आता है। इस आर्टिकल के तहत में दिल पे मत लीजिएगा, लेकिन चीजें मैं आपके साथ बस डिस्कस कर रहा हूँ। सबसे पहली बात ये कहा जा रहा है कि जो जीएसटी शेयर करने की बात है वो सफिशिएंट अमाउंट में जीएसटी शेयर नहीं हो रहा है। क्या हुआ, आ, सेशन में कुछ दिक्कत आई क्या? इसके अंदर में चल नहीं रहा, इधर देखता हूँ मैं। ठीक है, चलिए मैं आपके साथ क्या डिस्कस कर रहा हूँ, हाँ उसके अंदर में कि नीति आयोग जो है, जो आपके साथ मैं डिस्कस कर रहा था, क्या डिस्कस कर रहा हूँ, इशूज़ है बड़े सारे, कंसर्न है। ठीक है, इंटरनेट का कुछ इशू हो रहा है दोस्तों शायद मेरे ख्याल में, एक सेकेंड रुकना, एक सेकेंड रुकना, इंटरनेट का कुछ इशू हो रहा है अभी, मैं चेक कर लेता हूँ। ठीक है, अभी तो ठीक चल रहा है, अगर होगा तो देखेंगे इसे, है ना। ठीक है, तो मैं आपको बता रहा था कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के बारे में कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म जो है सेंट्रल स्टेट को एक साथ आना था, लेकिन हम यहाँ पर प्रेजेंट टाइम में ये चीज़ हमें देखने को मिल रही है कि सेंट्रल स्टेट आपस में एक दूसरे के साथ में कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं। और इस आर्टिकल में ज़्यादातर जो आरोप लगाए गए हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर में आरोप लगाए गए हैं। एग्जाम्पल के साथ साथ पहला एग्जाम्पल ये दिया गया, कहा गया कि भाई साहब जो टैक्स शेयर करना चाहिए किसको, यूनियन को स्टेट के साथ में, वो शेयर नहीं हो रहा। दूसरी चीज़ ये दिया गया फाइनेंस कमीशन, फाइनेंस कमीशन ने हर बार क्या करता है, कुछ ना कुछ रिकमेंडेशन देता है कि इतना पैसा इन इनको देना चाहिए, है ना। समझिएगा, फाइनेंस कमीशन जो है रिकमेंडेशन देता है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि इतना पैसा क्या करिए, इन इन स्टेट्स को दीजिए।
लेकिन हमें वहाँ पर यह नजर आता है कि भले ही फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशंस बाइंडिंग नहीं है, point to be noted, binding नहीं होती हैं, बट ट्रेडिशनली हमने ये देखा है कि जितने भी यूनियन गवर्नमेंट हैं वो ज्यादातर क्या करती रही हैं, रिस्पेक्ट करती रही हैं फाइनेंस कमीशन के मैंडेट को। लेकिन जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वो फाइनेंस कमीशन के रेफरेंस को या फिर फाइनेंस कमीशन का जो रिकमेंडेशन है उसको मैंडेट को रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं और उन्होंने उस चीज को नहीं माना। एक और चीज याद रखिएगा। तीसरी चीज, वो एक और चीज कह रहे हैं कि अगर देखा जाए कई सारे स्टेट्स में जो हम क्या करते हैं, स्कीम की इंप्लीमेंटेशन की बात करते हैं, वहाँ पर भी हमें चीज नजर आती है कि धीरे-धीरे सेंट्रलाइजेशन हो रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ में, यूनियन गवर्नमेंट की तरफ में। तो प्लीज ये सब चीजें वो क्या कहना चाह रहे हैं कि धीरे-धीरे जो फिस्कल ऑटोनॉमी है किसकी, स्टेट्स की, वो क्या हो रही है, कम हो रही है। ऑलरेडी ये टॉपिक हमने पढ़ा है। और अगर मान के चलिए स्टेट्स की ऑटोनॉमी कम होगी दोस्तों, तो स्टेट अपने आप में मान के चलिए उनको अपने स्टेट के अंदर में कोई स्कीम लगानी है, कुछ खर्चा करना है, तो उनको डिपेंडेंट रहना पड़ेगा किसके ऊपर में, यूनियन गवर्नमेंट के ऊपर में। तो ये हमारे देश के अंदर में जो फिस्कल फेडरलिज्म की बात की जाती है कि पैसे के मामले में, वित्तीय मामले में सेंटर और यूनियन को कैसे कोऑपरेट करके काम करना है, तो यहाँ पर हमें ये चीज बहुत खराब चीज नजर आती है कि ये यूनियन की तरफ में क्या हो रही है, चीजें टिल्ट हो रही है। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। तो प्लीज याद रखिएगा जो चीजें मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, मैं आपको फिर कह रहा हूं, फाइनेंस कमीशन आर्टिकल 280 के तहत में एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जिसको हर 5 साल में बनाया जाता है और इसका मेन काम है फंड और रिसोर्सेज को कैसे आपस में शेयर किया जाए उसके बारे में रिकमेंडेशन देना। इनकी जो रिकमेंडेशन होती है कभी भी ये बाइंडिंग नहीं होती है सरकार के ऊपर में, लेकिन ट्रेडिशनली, ट्रेडिशनली जितना रिकमेंड ये करते हैं उसके अंदर में दोस्तों जो सरकारें हैं पिछली वो ज़्यादातर क्या करती रहती थी, उन चीज़ों को मानती रहती थी, लेकिन जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है उस चीज़ को नहीं मान रही। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट दोस्तों, एक तरफ में जीएसटी के अंदर में टैक्सेशन पावर के सरेंडर के कारण में जो रेवेन्यू है यूनियन गवर्नमेंट का, वो क्या, वो सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या है, वो क्या नाम है, स्टेट गवर्नमेंट का, वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है, क्योंकि उनको डिपेंडेंट होना पड़ रहा है पैसे के लिए। लेकिन दूसरी तरफ में देखा जाए दोस्तों, central government cess and surcharge लगा रही है। <coughs> और आपको ये पता होना चाहिए कि cess and surcharge non divisible pool है, जिनको शेयर नहीं किया जाता है सेंटर के द्वारा स्टेट के साथ में। तो यानी कि जहाँ पर स्टेट्स फाइनेंशियल लेवल पर वीक हो रहे हैं, वहाँ पर सेस और सरचार्ज जो कि डिविजिबल नहीं है, शेयरेबल नहीं है, उसको इकट्ठा करके क्या कर रहे हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर रही है, और ज्यादा पावरफुल होती जा रही है। ठीक है, दूसरी चीज। तीसरा पॉइंट यहां पर एक और चीज नोट करिएगा, बोरोविंग को लेकर। तो बोरोविंग को लेकर देखा जाए तो स्टेट गवर्नमेंट को अगर बोरोविंग करनी है, उधार लेना है, तो उनको क्या करना पड़ता है, सेंट्रल गवर्नमेंट से बातचीत करनी पड़ती है। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट जब बोरोविंग के लेवल पर देखा जाए तो वो तो अच्छे खासे तरीके से क्या कर रहे हैं, बोरो कर रहे हैं। और ये सब चीजें अल्टीमेटली किस तरफ जा रही है, जो स्टेट हैं, जो राज्य सरकारें हैं, उनकी जो फाइनेंशियल ऑटोनॉमी है उसको क्या कर रहे हैं, वीक कर रहे हैं। ज्यादातर जो स्कीम्स हैं वो डायरेक्टली इंप्लीमेंट हो रही हैं किसके द्वारा, यूनियन के द्वारा। डायरेक्टली क्या हो रही है, उन सभी को आप एक एक तरफ में करते जा रहे हो, अम्ब्रेला स्कीम बनाते जा रहे हो, फंड को कट कर रहे हो, तो अल्टीमेटली ये सब चीज़ें क्या नुकसान कर रही हैं, ये नुकसान कर रही है फिस्कल ऑटोनॉमी को। किसको, फिस्कल ऑटोनॉमी को। ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर। इसका सॉल्यूशन ये हो सकता है, देखिए सबसे पहली बात तो इसका सॉल्यूशन, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये देखना पड़ेगा कि फिस्कल ऑटोनॉमी रिसेंट टाइम में क्यों खराब हो रही है। तो इसके पीछे रीज़न है कि जब हम टैक्सेशन के अंदर में सेंट्रलाइजेशन की बात करते हैं तो होता है, तो आप इसके अंदर कुछ टाइम बाउंड मैनर फिक्स कर सकते हैं कि जीएसटी शेयरिंग इतने टाइम के अंदर में होना चाहिए। आप फाइनेंशियल जो फाइनेंस कमीशन है उसके मैंडेट को थोड़ा सा और इंक्रीज कर सकते हो, तो ये सब चीज़ें सॉल्यूशन हो सकता है। प्लस में आप थोड़ी सी और ऑटोनॉमी दे सकते हो किसको, पंचायती राज सिस्टम को, लोकल गवर्नमेंट को, कि वो अपने यहाँ पर टैक्सेशन को क्या कर सके, इंक्रीज कर सकते हैं, टैक्स कलेक्ट कर सकते हैं, जिससे वो क्या होंगे, फाइनेंशियली ऑटोनॉमस होंगे। और जो फाइनेंशियली उनके पास में ऑटोनॉमस होंगे, उनके पास पावर होगी, तो वो लेस डिपेंडेंट होंगे स्टेट के ऊपर में। और अगर वो लेस डिपेंडेंट होंगे स्टेट के ऊपर में, तो स्टेट भी पैरेलली क्या कर सकता है, अपने वेलफेयर मैकेनिज्म को इंप्लीमेंट कर सकता है। ठीक है, क्लियर है। How to ensure cooperative federalism, देखिए पहली बात समझिएगा, हम कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की जब बात करते हैं दो तीन स्फीयर में बात करते हैं। एक पावर शेयरिंग के मॉडल में जहां पर सेंटर स्टेट पावर शेयरिंग, दूसरा फिस्कल फेडरलिज्म जहां पर पैसा शेयरिंग की बात की जाए सेंटर स्टेट के बीच, तीसरा जुडिशरी के अंदर में भी हमारे फेडरलिज्म की बात होती है, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को कैसे साथ में लेकर आके चला जाए। ठीक है, क्लियर, ठीक है। <laughs> इस चीज़ के बारे में तो बात नहीं कर सकते दोस्त, ठीक है, कि आखिर प्रेजेंट गवर्नमेंट को इतना पैसा क्यों चाहिए, होगा अपना कुछ ना कुछ। ठीक है, तो प्लीज़ ये समझिएगा इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा, बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा। अगर आपके स्टेट के अंदर में आपकी जो राज्य सरकार है उनके पास में सफिशिएंट पैसा नहीं होगा तो वो हेल्थ सर्विसेज के ऊपर में कैसे खर्च करेंगी, वो एजुकेशन सर्विसेज के ऊपर में कैसे खर्च करेंगी, जो सिविक, सिविक एम्यूनिटीज़ हैं उनके ऊपर में कैसे खर्च करेंगी, जो उनको मूलभूत सुविधाएं, जो पर्टिकुलर सब्सिडीज, जो पर्टिकुलर स्कीम्स चला रहे थे उनको कैसे वो चला पाएंगे। क्योंकि जो मेजर अभी भी प्रोग्राम्स हैं, जो मेजर अभी भी एजुकेशन, मेजर जो अभी भी हेल्थ के सेक्टर पर जो स्पेंडिंग हो रही है वो स्टेट की गवर्नमेंट के द्वारा ही होती है। तो अगर स्टेट की गवर्नमेंट ने जीएसटी को देखते हुए, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को अपनाते हुए अपने टैक्सेशन पावर को सरेंडर किया है, तो हमें आने वाले समय में क्या करना चाहिए, इसको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करना चाहिए, ना कि हमें वीक करना चाहिए। इसके एक और नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस होंगे कि धीरे-धीरे सेंटर और ज़्यादा स्ट्रांग होता जाएगा और स्टेट्स और ज़्यादा क्या होते जाएंगे, वीक होते जाएंगे, क्योंकि पैसा ही सब कुछ डिसाइड करता है। देखिए, एक पैसा और एक पुलिस, जिसके पास में पैसा है, जिस स्टेट के पास में पैसा है वो ज़्यादा पावरफुल होता है, ये ऑलरेडी आप देख चुके हैं। जिसके पास में पुलिस है वो और ज़्यादा पावरफुल है, ठीक है। तो अगर मान के चलिए यही पैसा ही नहीं रहेगा स्टेट के पास में, तो वो कैसे काम कर पाएंगे, ठीक है, ठीक है, वो बात अलग है। आप देखिए दो चीज समझिए, एक इशू है और एक उसका डेरिवेटिव है। इशू ये है कि सेंटर और स्टेट के बीच में रिलेशन कैसा होना चाहिए, वो इशू है। डेरिवेटिव आप निकाल रहे हो कि स्टेट पैसा यूज नहीं कर सकते, भाई हमें कैसे पता कि सेंटर पैसा यूज कर रहा है या नहीं कर रहा। तो इन सब चीजों में अपने को नहीं पढ़ना। अपने लिए सबसे बड़ी चीज क्या है कि क्या कॉन्स्टिट्यूशनली जो चीजें मैंडेटेड हैं वो चीजें फॉलो हो रही हैं या नहीं हो रही, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। और अगर मान के चलिए फिस्कल ऑटोनॉमी स्टेट्स की वीक होती है, तो जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर में जो दो गवर्नमेंट का फेडरलिज्म का कॉन्सेप्ट सोचा गया वो वीक हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट टॉपिक ये ऑलरेडी हमने कल पढ़ा है, अगर किसी को भी अगर इससे लगता है, ठीक है, अगर किसी को भी लगे तो आप पढ़ सकते हो कल वाला आर्टिकल जाके कि हाँ हमारे यहाँ पर इन्फ्लेशन रेट कंट्रोल में आ रहे हैं, लेकिन अभी भी शांत होने की ज़रूरत नहीं है, अभी भी हमें ध्यान देना पड़ेगा कि आने वाले समय में इन्फ्लेशन रेट कैसे कंट्रोल में रहे, ठीक है, कैसे कंट्रोल में रहे, ठीक है, क्लियर। तो ये वही कह रहे हैं कि stay watchful. No doubt RBI के या फिर कह लीजिए मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के कई सारे एक्शंस के कारण में हमारे यहाँ पर जो इन्फ्लेशन रेट है, no doubt consumer price index कम हुआ है, लेकिन अभी भी दोस्तों जो फूड इन्फ्लेशन है, खाद्य पदार्थों के ऊपर जो महंगाई है अभी भी ज़्यादा है, इन्फ्लेशन अभी भी ज़्यादा है। तो यानी कि अभी भी आपको वॉचफुल रहना पड़ेगा कि इस इन्फ्लेशन को कैसे और ज़्यादा कंट्रोल में लेकर आया जाए, ठीक है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है। तो बाकी और सब चीज़ें हैं कि और ज़्यादा क्या नाम है, जो फूड इन्फ्लेशन और आने वाले समय में इंक्रीज़ ना हो, अगर ये इंक्रीज़ होता है तो और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स होने के इंक्रीज़ होने के चांसेस हैं, ठीक है, सारी की सारी चीज़ें, ठीक है, क्लियर। निशा जी आप एक ही चीज़ ये सातवीं बार बोल रहे हैं, सातवीं बार, ठीक है।
तो मैं आपके साथ ऑलरेडी बता चुका हूँ। पता है, सारी चीज़ें सोच कर आओ, सब करो, पूरा समय लगा दो, सब खपा दो, पूरा दिन ए टू जेड ये सोचते हुए लगा दो कि हाँ ये चीज़ करनी है, ऐसे करना है, ये एक्स्ट्रा पॉइंट बोल रहा है। लेकिन हर जगह पे वो कहते हैं ना, कुछ ना कुछ होता है, फिर वहां से इंसान हम भी हैं तो हमारा सबका भी थोड़ा सा क्या होता है, मूड ऑफ होता है, इस चीज़ को भी समझिएगा। तो मैं आप आपने कमेंट कर दिया अपनी तरफ से, अपनी जिम्मेदारी आपने अपनी बहुत इंपॉर्टेंट जो जिम्मेदारी है वो चीज़ आपने निपटा दी, ठीक है। अब मेरे ऊपर भी कुछ छोड़ दो, मैं भी कुछ कर लेता हूँ, क्लियर। तो चीज़ चलिए मैं आपको कह रहा हूँ, महंगाई बढ़ रही है। महंगाई बढ़ने के कारण में मैंने कमेंट ऑफ कर दिया है, मैंने कमेंट आपका ऑफ कर दिया है। अब मैं इस समय पर किसी के भी कमेंट नहीं लेने वाला, क्योंकि उसके कारण मेरे सेशन के ऊपर में इम्पैक्ट पड़ता है। महंगाई बढ़ रही है दोस्तों, इन्फ्लेशन इंक्रीज हो रहा है और इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना इस समय की सबसे बड़ी क्या है, जिम्मेदारी है। और इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने कई सारे डिसीजन लिए, जिसके अंदर में एक डिसीजन क्या है, रेपो रेट को बढ़ा देना। रेपो रेट को बढ़ाने से दोस्तों क्या हुआ, इंटरेस्ट रेट क्या हुआ, इंक्रीज हो गए। इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होने के कारण में दोस्तों मनी सप्लाई क्या हुई, मार्केट में कम हुई, इसके कारण में इन्फ्लेशन क्या हुआ, कंट्रोल हुआ। ऑलरेडी हम डिबेट कर चुके हैं, डिस्कशन कर चुके हैं कि क्या सही मायने में जो इन्फ्लेशन कंट्रोल होना चाहिए वो हो भी रहा है या नहीं हो रहा, ठीक है, कि यही ये सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमिक ग्रोथ को इंपैक्ट ना कर रहे हैं। वो कह रहे हैं बिल्कुल सही बात है, आपका छः के आसपास हो गया, अभी और मेजर लोगे, लेकिन आने वाले समय में और आपको वॉचफुल रहना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अभी भी फूड के जो प्राइसेस हैं वो अभी भी क्या हो रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं। फूड के प्राइसेस अभी भी क्या हो रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं, ठीक है, क्लियर। फूड इन्फ्लेशन आने वाले समय में अभी भी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, क्लियर, ठीक है, क्लियर है। चलें, फूड के प्राइसेस अभी भी इंक्रीज हो रहे हैं, तो अभी भी आने वाले समय में क्या रहना पड़ेगा, वॉचफुल रहना पड़ेगा, वरना ऐसा ना हो कि इन्फ्लेशन कहीं धीरे धीरे और बढ़ जाए, ठीक है, चलें, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल आपका health as focus of air pollution policy. ये देखिए बहुत ही अलग तरीके से, कॉम्प्लेक्स तरीके से लिखा गया आर्टिकल। मैं आपको बहुत ही सिंपल और अच्छे तरीके से समझा देता हूँ। आप सभी जानते हैं पॉल्यूशन की हम बात करते हैं, है ना, और दोस्तों पॉल्यूशन का बहुत बुरा असर पड़ रहा है चिल्ड्रन की हेल्थ के ऊपर में, जो बुजुर्ग लोग हैं, एल्डरली जो लोग हैं उनके ऊपर में, प्रेग्नेंट वुमेन के ऊपर में, और उन लोगों के ऊपर में जिनके साथ में प्री एग्जिस्टिंग कोई ना कोई पहले से कोई बीमारी है। तो ये क्या है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है कि अगर आप पॉल्यूशन को लेकर कोई पॉलिसी बनाएं तो उसके अंदर में हेल्थ को भी क्या करें, आप कंसीडर करें।
लेंसेट की रिपोर्ट आती है, वो ये कहती है कि पॉल्यूशन के कारण में जो हार्ट अटैक जैसी बीमारियाँ हैं वो इंक्रीज हो रही हैं। लेंसेट की रिपोर्ट आती हुई कहती है कि जो प्रेगनेंसी है, जो प्रेग्नेंट वुमेन है, उनके लिए वल्नरेबिलिटीज़ क्या हो रही हैं, धीरे धीरे इंक्रीज हो रही हैं। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए क्लियर कट अप हमें पता चलता है कि पॉल्यूशन का डायरेक्ट लेना देना है किससे, हेल्थ से। और अगर पॉल्यूशन का डायरेक्ट लेना देना हेल्थ से है तो हमें यह इंश्योर करना पड़ेगा कि अगर आने वाले समय में पॉल्यूशन से रिलेटेड, एयर पॉल्यूशन से रिलेटेड कोई पॉलिसी आती है तो हेल्थ को उसमें हमें क्या करना चाहिए, उसके अंदर में इंक्लूड करना चाहिए। ठीक है, क्लियर। तो वही सारी सारी चीज़ें कह रहे हैं कि विंटर के साथ साथ में एयर क्वालिटी क्या हो रही है, नॉर्थ के अंदर में खराब हो रही है, लगातार होती रहती है। और उसके कारण में दोस्तों क्या हो रहा है, प्लीज़ याद रखिएगा, लेंसेट की रिपोर्ट क्या कहती है, जो वल्नरेबल है हमारी सोसाइटी के अंदर में, बच्चे, बुजुर्ग, प्रेग्नेंट वुमेन और जिनके साथ में प्री एग्जिस्टिंग का जो बीमारियां हैं वो क्या हो रहे हैं, और ज़्यादा वल्नरेबल हो जा रहे हैं। इवन इंडिया के अंदर में देखा जाए तो 2019 में 17.8% ऑफ डेथ एंड 11.5% ऑफ रेस्पिरेटरी जो प्रॉब्लम्स हुई हैं वो सारी की सारी किससे रिलेटेड हैं, एयर पॉल्यूशन से रिलेटेड हैं। तो यानी कि एयर पॉल्यूशन डायरेक्टली लिंक्ड है हेल्थ क्राइसिस से। तो इसलिए अब कोई भी पॉलिसी एयर पॉल्यूशन को लेकर बनाई जाए तो उसके अंदर में हेल्थ को मैंडेटरीली हमें क्या करना चाहिए, कंसीडर करना चाहिए। और इन्होंने इसके बाद में ये सब कहा कि आने वाले समय में ये चीज़ नहीं होनी चाहिए कि क्या इम्प्लीमेंट करना चाहिए, क्या इम्प्लीमेंट नहीं करना चाहिए। इन चीज़ सब चीज़ों के अंदर में हमें नहीं उलझना है। अभी हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कैसे हेल्थ बचाई जाए, कैसे हेल्थ के अंदर में जो इतना बड़ा क्राइसिस हो रहा है उसको कैसे रोका जाए, और उसको रोकने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। अब पॉलिसी फॉर्मुलेशन के अंदर में सिर्फ और सिर्फ जो पिछला स्टेटस था, जो पिछले तरीके थे पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के, वो अपनाने से नहीं चलेगा। अब हमें बहुत ज़्यादा प्रोएक्टिव होना पड़ेगा और पॉल्यूशन से रिलेटेड हर पॉलिसी के अंदर में हेल्थ को प्रायोरिटी देनी पड़ेगी। ठीक है, तो मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि पॉल्यूशन हम सिर्फ और सिर्फ क्या करते हैं, हम सिर्फ ही कहते हैं पॉल्यूशन कंस्ट्रक्शन साइट से हो रहा है, पटाखे फोड़ने से हो रहा है, पॉल्यूशन आपके क्या नाम है, आपके क्या नाम है इंडस्ट्रियल उससे हो रहा है, वेहिकुलर मूवमेंट से हो रहा है, इन सब चीज़ों से पॉल्यूशन हो रहा है। लेकिन इसका कॉन्सिक्वेंसेस हम ज़्यादातर क्या देखते हैं, हम ये कहते हैं कि सांस लेने में परेशानी हो रही है उस दो तीन महीने में, हम ये कह देते हैं कि बस आंखों में जलन हो रहा है इन दो तीन महीने में। लेकिन हमें दोस्तों जो पॉलिसीज अब बनानी पड़ेंगी वो ऐसी बनानी पड़ेंगी क्योंकि हमें ये देखना है कि एयर जो पॉल्यूशन हो रहा है ये सिर्फ दो तीन महीने का नहीं है, इसके इम्पैक्ट लॉन्गर रन के अंदर में, हेल्थ सिस्टम के अंदर में, ह्यूमन की हेल्थ के ऊपर भी पड़ रहा है। तो यानी कि अब पॉल्यूशन कंट्रोल करने के लिए जो मेजर्स बनाए जाएं उसके अंदर में हेल्थ को फर्स्ट प्रायोरिटी देनी चाहिए, तभी जाके हम क्या कर पाएंगे, पॉल्यूशन को कंट्रोल कर पाएंगे, लॉन्गर रन में हम पॉल्यूशन को कंट्रोल कर पाएंगे।
ठीक है, ठीक है। नहीं, plantation is not only solution. मैं आपको सच बताऊं, वो अपने करतूतों को छुपाने के लिए एक बहुत अच्छा तरीका है कि प्लांटेशन कर दीजिए। प्लांटेशन कभी भी अल्टीमेट सॉल्यूशन नहीं हो सकता, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। तो पॉल्यूशन आने वाले समय में कैंसर जैसी बीमारियां, हार्ट अटैक जैसी बीमारियां, शुगर जैसी बीमारियां, लंग्स की बीमारियां, इनको बहुत ज़्यादा क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। तो आप सिर्फ और सिर्फ हमेशा ये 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 क्राइटेरिया इनके लेवल को, ए क्यू आई को कम करना, क्या फ़ायदा? आप ये देखिए, आप तीन महीने जागरूक होते हैं, तीन महीने कहते हैं आज पॉल्यूशन हो गया, आप न्यूज़ चैनल को उठाकर देख लीजिए, आज से चार महीने पहले, दो महीने पहले कोई पॉल्यूशन पर रिपोर्ट कर रहा था क्या? नहीं कर रहे थे। सिर्फ और सिर्फ उनके लिए क्या होता है, पॉल्यूशन की जो प्रॉब्लम है, इन शॉर्ट में आपको बताऊं, इस आर्टिकल का क्रक्स ये है कि पॉल्यूशन की जो प्रॉब्लम है ये इमीडिएट प्रॉब्लम नहीं है, ये लॉन्ग टर्म प्रॉब्लम है। इसके लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन की तरफ हमें आगे जाना पड़ेगा, ठीक है, क्लियर है? तो ये पूरा का पूरा इसका क्रक्स है, क्योंकि हम डिकेड से सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, लगे हुए हैं, लगे हुए हैं, लेकिन अभी तक कोई चीज़ हमें नहीं मिली है। यानी कि हमें दोस्तों लॉन्ग रोड, हमें क्या करना पड़ेगा, लॉन्ग रोड मैप तैयार करना पड़ेगा, जहां पर इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना पड़ेगा। एल्स हम क्या करेंगे, सेम पाथ पर चलते रहेंगे और सेम परेशानी आगे वाले समय पे बढ़ती रहेंगी दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल है आपका, is climate change affecting global health. Text and context के अंदर में ये भी सेम चीज़ आपसे रिलेटेड है ऑलरेडी कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है। अब ऑलरेडी मैंने आपको कहा लैंसेट की रिपोर्ट आई है, लैंसेट की रिपोर्ट ये कह रही है count down on health and climate change, count down on health and climate change, यानी कि वो कह रहे हैं क्लाइमेट चेंज डायरेक्टली इंपैक्ट कर रही है हेल्थ को। बिल्कुल सही बात है। ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि क्लाइमेट चेंज के कारण में जो आपकी वेक्टर बॉर्न डिसीजेज हैं, एयर बॉर्न जो डिसीजेज हैं, वो क्या हो रही है, बढ़ रही है। एक अभी जो पिछला आर्टिकल पढ़ा हमने देखा पॉल्यूशन को हेल्थ से रिलेट किया, दूसरा क्या है आपका, हमने किसको, क्लाइमेट चेंज को हेल्थ के साथ में रिलेट किया। अब मान के चलिए क्लाइमेट चेंज के कारण में फूड सिक्योरिटी का इशू हो, फूड सिक्योरिटी के इशू के कारण में दोस्तों माल न्यूट्रिशन, और माल न्यूट्रिशन क्या एक बहुत बड़ा हेल्थ क्राइसिस है। तो ये भी चीज़ हमें क्या करनी पड़ेगी, समझनी पड़ेगी, ठीक है। तो वो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि लैंसेट की जो रिपोर्ट है हेल्थ एंड क्लाइमेट चेंज, वो ये कह रहे हैं कि जो वर्ल्ड का जो रिलायंस है किसके ऊपर है, फॉसिल फ्यूल के ऊपर में, उसके कारण में क्या हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, क्योंकि फॉसिल फ्यूल के कारण में ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन हो रहा है, ग्रीन हाउस गैसेस के कारण में क्या हो रहा है, एक्सट्रीम वेदर इवेंट हो रहे हैं, और इस कारण से दोस्तों क्या हो रहा है, risk of diseases, food insecurity and other illness, ये सब चीजें क्या है, इंक्रीज हो रही है। इवन अगर आप देखें इन दिल्ली के अंदर में जब पढ़ रहे थे हीट वेव की बात कर रहे थे, तो आपको जानकर हैरानी होगी कि हीट वेव के कारण में, यानी कि एक्सट्रीम वेदर इवेंट के कारण में हार्ट अटैक की बीमारियां क्या हो गई थी, बढ़ गई थी। आयरलैंड जो नेशन है, वहाँ पर दोस्तों जो क्या नाम है आपके जो हा, क्या नाम है जो पानी के द्वारा बीमारियाँ फैलती हैं वो बढ़ जाएँगी, ठीक है। आप अगर देखें फूड को अगर देखें हर डायमेंशन को हम देख चुके हैं। देखिए मैं आपको कह रहा हूँ इन तीन डायमेंशन के ऊपर में हमेशा क्लाइमेट चेंज को प्रिपेयर करके रखिएगा, जिसके ऊपर में बार बार हम बात करते रहते हैं। सबसे पहला पॉइंट फूड इनसिक्योरिटी, सबसे बार बार ये इंपॉर्टेंट पॉइंट को प्लीज नोट करिएगा। फूड इनसिक्योरिटी, फूड इनसिक्योरिटी का मतलब क्या, आपकी जो यील्ड है वो डायरेक्टली क्या हो रही है, इंपैक्ट हो रही है। सीजन जो है ग्रोथ के वो छोटे होते जा रहे हैं, आपके जो क्रॉप के जो साइकिल है वो छोटे होते जा रहे हैं, और इसके कारण में न्यूट्रिशन, माल न्यूट्रिशन, ये सब परेशानियाँ बढ़ती जाएँगी, तो हेल्थ के लिए डायरेक्ट इंपैक्ट है। Vector borne disease, air borne disease, dengue, chikungunya, malaria जैसी बीमारियाँ बढ़ेंगी, हीट वेव्स के कारण में हार्ट अटैक जैसी बीमारियाँ बढ़ेंगी, तो ये सारी चीज़ें क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही हैं, ठीक है, क्लियर है। तो आने वाले समय में हमें क्या करना पड़ेगा, ग्लोबल लेवल पर कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत है, फंडिंग की ज़रूरत है, वहाँ पर ट्रांसपेरेंसी की ज़रूरत है, कोऑपरेशन की ज़रूरत है। क्लाइमेट चेंज कॉप 27 लिंक करिए कि आने वाले समय में सिर्फ और सिर्फ क्लाइमेट चेंज को आप यहाँ तक सीमित मत रखिए कि क्लाइमेट चेंज ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, इसके नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस ऐसे ज़्यादा हो सकते हैं कि हमारे जीने, हमारे अस्तित्व के ऊपर में क्वेश्चन उठ जाए। तो इसलिए ये सही समय है, हमें कोऑपरेट करना चाहिए, हमें आने वाले समय में आगे आगे बढ़ के साथ में आके सॉल्यूशन की तरफ जाना चाहिए। जो ऑलरेडी हमने पढ़ा है वही सारी चीज़ें इसके अंदर में हैं, क्लियर। ऑलरेडी पढ़ा हुआ टॉपिक है ये, है ना, ठीक। डब्ल्यू एच ओ ने क्या प्रेडिक्ट किया है कि 2030 से लेके 2050 तक क्लाइमेट चेंज के कारण में अप्रॉक्सीमेटली 2.5 लाख लोगों की एडिशनल डेथ होगी पर ईयर। क्यों? Malnutrition, malaria, diarrhoea, heat stress. Malnutrition, देखा फूड सिक्योरिटी की बात कर रहा था ना, ठीक है। ऐसे ही दोस्तों चेंजिंग क्लाइमेट क्या करेगा, इन्फेक्शियस डिसीजेस के जो साइकिल है उनको भी इंक्रीज करेगा। जैसे एग्जांपल दिया इन्होंने, जो कोस्टल वाटर हैं वो मोर सूटेड हो जाएँगे किसके लिए, विब्रियो पैथोजेंस के लिए, और ये आने वाले अफ्रीकन, अमेरिकाज, इन सब देशों के अंदर में ये बीमारी को और ज़्यादा क्या करेंगे, बढ़ाएँगे, ठीक है, क्लियर। मैंने आपको कहा ही था सारे के सारे कॉप से रिलेटेड है। नेक्स्ट आर्टिकल है वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है, समझ रहे हो ना कॉप 27 कितना इंपॉर्टेंट है इस बार। और प्लीज मतलब आप ये समझिएगा, आपसे डायरेक्ट एनालिटिकल पर्सपेक्टिव पूछा जा सकता है कि how climate change can impact health care facilities in any country और इन वर्ल्ड, ऐसे करके पूछ लेंगे। तो आपको माल न्यूट्रिशन वाला एंगल लाना पड़ेगा, आपको हार्ट अटैक वाला एंगल लाना पड़ेगा, आपको हीट स्ट्रेस वाला एंगल लाना पड़ेगा, ठीक है, एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स वाला एंगल लाना पड़ेगा, सारी चीजें आप करेंगे इसके साथ, ठीक है, क्लियर।
अब ये है, मैं आपको सिंपल सी सरल भाषा में समझाऊं तो वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट आई है। वर्ल्ड बैंक ये कहता है कि इंडिया को एटलीस्ट 840 बिलियन डॉलर नेक्स्ट 15 साल में इन्वेस्ट करने पड़ेंगे सिटीज़ के अंदर में, तब जाके हम अपनी सिटीज़ को क्या कर पाएंगे, इंप्रूव कर पाएंगे। अब इसको मैं समझाता हूं आपको। एक आर्टिकल आया था और योजना में भी एक सेशन आया था, मैंने कराया था कि भारत देश के अंदर में अगर आपको अपनी जीडीपी को इन ग्रोथ करना है, जीडीपी को आगे बढ़ाना है, तो उसके अंदर में दोस्तों सिटीज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है। सिटीज के अंदर में जो लोग रह रहे हैं वो सबसे बड़े क्या है, इकोनॉमिक एजेंट हैं। सिटी आपकी इकोनॉमी की क्या है, व्हील है, पहिया है। तो अगर सिटीज के अंदर में आप बेसिक एमिनिटीज, बेसिक सुविधाएं, basic road, transport system, travelling time को कम करना, ये सब चीजें नहीं करोगे तो आपकी इकोनॉमी को, आपकी जीडीपी को क्या पड़ेगा, नुकसान पड़ेगा। तो यानी कि अगर मान के चलिए आप अगर अपने सिटी की ग्रोथ के अंदर में, सिटी के डेवलपमेंट के अंदर में अगर इन्वेस्ट करते हो तो अल्टीमेटली आपकी जीडीपी भी क्या करेगी, ग्रो करेगी। ठीक है, क्लियर। अब पैसा कहाँ से आएगा, इतना इन्वेस्टमेंट करना है। तो वर्ल्ड बैंक ने ही कहा कि आने वाले समय में प्राइवेट जो इन्वेस्टर्स हैं, प्राइवेट जो फंडिंग है, उनको हमें इंक्रीज़ करना पड़ेगा, क्योंकि अभी अगर हम देखते हैं मेजॉरिटी जो फंडिंग होती है वो किसके द्वारा होती है, सरकार के द्वारा होती है। तो दो सॉल्यूशन हो सकते हैं, एक प्राइवेट फंडिंग भी इंक्रीज़ की जाए सिटीज़ के अंदर में, और दूसरी क्या है, लोकल गवर्नमेंट को और ज़्यादा एम्पावर किया जाए कि और ज़्यादा टैक्सेशन और ज़्यादा चीज़ों को क्या कर सकें, इंक्रीज़ कर सकें, जिसके कारण में उनको रेवेन्यू पावर मिले और उसके कारण में वो क्या कर सकें, अल्टीमेटली उन रेवेन्यूज़ को इम्प्लीमेंट कर सकें अपनी सिटीज़ के, अपने एरिया को डेवलपमेंट करने के लिए। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, क्लियर। तो प्लीज़ याद रखिएगा, सिटी किसी भी इकोनॉमी के बैकबोन होते हैं, किसी भी इकोनॉमी के व्हील होते हैं। यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा कंज्यूमर भी मिलेंगे, यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा इकोनॉमिक एजेंट भी मिलेंगे। जैसे हम बात करते हैं कि किसी इकोनॉमी को चलाने के लिए माइग्रेशन, माइग्रेट करके हुए जो लोग गए हैं एक दूसरे से दूसरी जगह, वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो सिटीज़ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं किसी भी देश की इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। तो उन सिटीज़ में इन्वेस्ट करना, उन सिटीज़ के अंदर बेसिक एमिनिटीज़, बेसिक सुविधाएं पहुंचाना, ये सरकार की जिम्मेदारी है। और तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, वो पैसा कहाँ से आएगा, प्राइवेट एंटिटीज से आ सकता है, और साथ में आपको एम्पावर करना पड़ेगा लोकल गवर्नमेंट्स को। ठीक, क्लियर। तो ये टॉपिक है और आज के इंपॉर्टेंट टॉपिक थे। अब क्वेश्चंस को शुरू करते हैं फटाफट। कल मैंने आपको क्वेश्चन दिया था टर्की किसके साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है। ठीक, तो आप इधर देखिए जॉर्जिया, इधर देखिए आर्मेनिया, ईरान, इराक, सीरिया, इधर चले जाइए ये क्या है, ग्रीस, बुल्गारिया। ठीक है, तो इन इन कंट्रीज के साथ में ये क्या करता है, अपनी बॉर्डर शेयर करता है। आज का होमवर्क क्या है, आज का होमवर्क क्या है, name the countries which share borders with Ukraine. Ukraine के साथ जो कंट्रीज अपनी बॉर्डर शेयर करती हैं उन सभी का नाम बताइए, उन सभी का नाम बताइए। ठीक है, क्लियर। ठीक है, पहला क्वेश्चन है C S I R Aroma mission is under which of the following union ministry? किस मिनिस्ट्री के अंदर में आता है? Ministry of science and technology, ministry of finance, ministry of home affairs and none of the above. Already ये क्वेश्चन पढ़ाया हुआ टॉपिक है आप सभी के लिए, पढ़ाया हुआ टॉपिक है ये, आप सभी अगर ध्यान दें, ठीक है, तो मैंने आपको बताया था अरोमा मिशन किससे रिलेटेड, लवेंडर वाला पढ़ाया था ना, है ना, किसके द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ, ठीक है, किसके द्वारा पढ़ाया था मैंने आपको, ministry of science and technology. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा, ए इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, क्लियर है। अरोमा मिशन प्लीज याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, यूपीएससी का ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। क्या है ये, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, यूपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है कि which of the following regions of India is the natural habitat of great Indian hornbill. Hornbill के बारे में अगर आपने देखा हो, पढ़ा हो, तो हम नॉर्थ ईस्ट की बात करते हैं ना, जो तराई रीजन है, नेपाल है, भूटान है, नॉर्थ ईस्ट है, वहां की हम बात करते हैं, बिल्कुल करते हैं। और कहां मिलेगा, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट इसके अंदर में है नहीं, नॉर्थ ईस्ट इसके अंदर में है नहीं, नॉर्थ ईस्ट इसके अंदर में तो है नहीं, तो बताइए कहां पर, वेस्टर्न घाट्स। तो याद रखिएगा जो तराई रीजन, जो हिमालयन बेल्ट है, लोअर बेल्ट, वो प्लस में वेस्टर्न घाट, ये क्या है, ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल के आपको नेचुरल हैबिटेट के रूप में मिलते हैं, ठीक है। आपका नॉर्थ वेस्ट एरिया डेजर्ट नहीं, बिल्कुल नहीं, ग्रेट हिमालयन रेंजेस बिल्कुल नहीं, salt marshes of western Gujarat नहीं। आप प्लीज़ याद रखिएगा, या तो आपको ये नॉर्थ ईस्ट के इलाके में उधर की तरफ में, या फिर वेस्टर्न घाट में आपको मिलते हैं। तो ये तस्वीर देख लीजिए हॉर्नबिल, ठीक है, naturally found in western Ghat, ठीक है, क्लियर, ठीक है, क्लियर है। अच्छा, हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? कोई बनाएगा, बताएगा हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्टिकल 142 से related, with reference to the constitution of India, prohibition और लिमिटेशन और provisions contained in the ordinary law can not act as prohibition और limitation on the constitutional powers under article 142। यानी कि कोई भी कानून बना हो, कोई भी प्रोविजन हो, कोई भी लिमिटेशन हो, वो 142 के तहत में लिमिटेशन का काम नहीं करती हैं। यानी कि 142 एक तरीके से डिस्क्रिशनरी पावर देता है। किसको देता है बताइए, किसको देता है? डिस्क्रिशनरी पावर देता है, एक्स्ट्रा पावर देता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया को। तो Supreme Court of India not constrained in the exercise of its power by law made by parliament. यानी कि ऐसा नहीं है कि भैया जो कानून बना है उसी के तहत उनको क्या लेना है, डिसीजन लेना है। 142 का इस्तेमाल करते हुए वो एक्स्ट्रा मतलब जस्टिस को देने के लिए क्या कर सकते हैं, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं 142 का। तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <coughs> ये consider following statement, consider the <laughs> द्वारपाल लिखा हुआ है, करेक्ट वैसे हो गया। कंसिडर फॉलोइंग स्टेटमेंट, ठीक है। Aadhaar card can be used as proof of citizenship और domicile. Once issued, Aadhaar number can not be deactivated और ओमिटेड बाय इशूइंग अथॉरिटी। बताइए, बताइए, Aadhaar card can be used as proof of citizenship और डोमिसाइल। आपसे पूछा गया है इनकरेक्ट। तो क्या आधार कार्ड को आप सिटीजनशिप के रूप में यूज कर सकते हो क्या? मतलब ये कहने हैं कि एक आधार कार्ड है, वो या तो आप सिटीजनशिप की तरह यूज कर लीजिए या फिर अपने डोमिसाइल के लिए यूज कर लीजिए। नहीं भैया, सिटीजनशिप के लिए तो बिल्कुल नहीं, सिर्फ ओनली डोमिसाइल के लिए यूज हो सकता है कि आप कहाँ रह रहे हो बस। तो ये गलत है। Once issued Aadhaar number can not be deactivated, गलत, डीएक्टिवेट किया जा सकता है। तो आपसे दोनों की दोनों स्टेटमेंट के लिए आपसे इनकरेक्ट पूछा गया, तो सी इसका करेक्ट आंसर होगा। दोनों स्टेटमेंट क्या है, इनकरेक्ट हैं, दोनों स्टेटमेंट इनकरेक्ट हैं, तो सी इसका करेक्ट आंसर होगा। प्लीज याद रखने का, कलकत्ता हाई कोर्ट ने बोला कि आधार कार्ड को आप सिटीजनशिप का प्रूफ नहीं मान सकते, ठीक है। और उन्होंने कहा कि आधार कार्ड को आप क्या कर सकते हो, अपने डिलीट कर सकते हो, ठीक। ऑलरेडी यूपीएससी में क्वेश्चन आ चुका है कि आधार कार्ड को डिलीट किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता। Next question, rule of law index is released by which of the following, बताइए। एमनेस्टी इंटरनेशनल, यूपीएससी का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है भी। International court of justice, office of UN commissioner for human rights, world justice report. Easy question है, मैंने पहले भी कराया है ये, तो वर्ल्ड जस्टिस रिपोर्ट डी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो पाँच में से कितने सही हुए बताइएगा मुझे फटाफट से, है ना, और देखते हैं किसका क्या सही होता। तो डी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है ना। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, बहुत शानदार अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए, और कल मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया था, आप इसका आंसर पीडीएफ में देख सकते हैं। आज का क्वेश्चन क्या है, ये 2022 के अंदर में क्वेश्चन आया था। कल एजुकेशन की बात करी थी ना कि हर किसी बच्चे को एजुकेशन मिलनी चाहिए, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन है, the right of children to free and compulsory education act 2009 remains inadequate in promoting incentive based system for children's education. इसको आपको लिखना है, जरूर लिखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। आप इंस्टाग्राम पे मेरे साथ जुड़ सकते हैं, ट्विटर पर मेरे साथ जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम पर मेरे साथ जुड़ सकते हैं। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी इस सेशन के बाद में। So thank you so much दोस्तों, अपना ध्यान रखिएगा, मुस्कुराते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा, और जाने से पहले भाई 1300 लोग हो, एटलीस्ट 1000 पार करा के तो लाइक को जाइए ही। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों।
जय हिंद।